Hello students, my name is Gaurav Panchal, faculty of maths. In this video we'll discuss all type of questions जो काफी पिछले सालों में CBSE Board में जो सवाल पूछे गए हैं वो सारे सवाल, वो सारे क्वेश्चंस इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। यानी कि आपके सिर्फ 11 मार्च को जो एग्जाम होने वाला है Mathematics का, सिर्फ चार दिन बचे हैं बच्चों। इस चार दिन में आप किस तरह से तैयारी करोगे, किस तरह के क्वेश्चंस करने चाहिए, because कई स्टूडेंट्स के ये डाउट हो रहा है कि उन्होंने लास्ट मोमेंट तक भी पढ़ाई नहीं की है, या फिर उनको टॉपिक्स पता नहीं है कौन से टॉपिक्स डिलीटेड हैं, या किस तरह के क्वेश्चंस ज्यादा पूछे जाने वाले हैं। कई बच्चे इस तरह से भी डरे हुए हैं कि किस लेवल का पेपर आने वाला है। तो बच्चों एक ही बात बोलने वाला हूं, आपका सिर्फ ध्यान, पूरा फोकस पढ़ाई पर होना चाहिए। पेपर किस लेवल का आएगा या नहीं आएगा, एवरेज आएगा, मॉडरेट आएगा, डिफिकल्ट आएगा, इसकी आप चिंता बिल्कुल छोड़ दीजिए। सिर्फ इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, because ये वीडियो मैंने इसलिए लेकर आया हूं ताकि जो लास्ट मोमेंट पर तैयारी, जो प्रिपरेशंस कर रहे हैं बच्चे, उनके लिए सवाल किस तरह के होंगे एग्जाम में, या जो पिछले सालों में जो एग्जामिनर किस तरह से पेपर बनाता है, किस तरह के क्वेश्चंस वो डालता है, उस तरह के क्वेश्चंस मैं लेकर आया हूं। इस वीडियो को कंप्लीट लास्ट तक जरूर देखिएगा और काफी फायदेमंद, आपको काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। प्लीज यदि ये पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों को जरूर शेयर कीजिएगा। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपको पता है चार दिन बचे हैं कि आखिरी बार मैथ्स में आपको आर पार करना है, because कई क्वेश्चन ऐसे हैं जो डायरेक्ट एनसीईआरटी से पूछे गए हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चंस इस तरह से भी हैं बच्चों जो एनसीईआरटी से कॉन्सेप्ट बेस्ड सवाल पूछे गए हैं। कहीं भी एनसीईआरटी में वो सवाल नहीं दिया गया है, लेकिन फिर भी उस तरह का सवाल बनाकर आपके एग्जाम में आया हुआ है। ओके, तो हम चाहते हैं कि आपके अच्छा स्कोर हो, उसी की तैयारी के लिए हम ये क्वेश्चंस लेकर आए हैं। विदाउट टाइम वेस्ट हम स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल, ये पहला सवाल देखो, ये ऑलरेडी दो हज़ार बाईस वाले एग्जाम में पूछा गया है। जीरो से पाई बाई फोर में d x by one plus tan x, इसका इंटीग्रेशंस करना है। इंटीग्रेशंस में काफी दिक्कत आती है बच्चों को, किस तरह के क्वेश्चंस हो सकते हैं। उसके लिए मैं आपको बता दूं भाई, आप क्या करोगे, जो इंटीग्रल्स चैप्टर नंबर सेवन है एनसीईआरटी में, उसमें आप जो प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चन है, डेफिनेट इंटीग्रल्स की बात कर रहा हूं, इनडेफिनेट में एक से दो सवाल सिंपल सा आप कर लोगे, लेकिन डेफिनेट इंटीग्रल्स में से एक अच्छा सवाल बनता है। जो आपकी लास्ट वाली एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज और मिसलेनियस एक्सरसाइज के एक भी सवाल नहीं छोड़ना है, सारे के सारे क्वेश्चंस विद एग्जांपल आपको सोल्व करके जाना है। सेम डिटो सवाल वहां से आ सकता है या उस कॉन्सेप्ट बेस्ड सवाल पूछा जा सकता है। जैसा कि ये क्वेश्चन से इसको हम सोल्व करेंगे, किस तरह से आपको आंसर्स लिखने हैं ये भी आप साथ साथ ध्यान रखना है बच्चों।
ओके, यहाँ पर सिंपल सी बात है, क्वेश्चंस पूछा गया है जीरो से pi by four, one upon one plus tan x, और अभी डायरेक्ट कोई स्टैंडर्ड फॉर्मूला इसमें अप्लाई नहीं हो रहा है। जब आप इस तरह के क्वेश्चंस आ जाए जीरो से पाई बाई फोर, जीरो से पाई बाई टू या जीरो से कुछ दिया गया हो, यहाँ कुछ लिमिट दी गई हो, तो ये प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चंस में चले जाते हैं। प्रॉपर्टी बेस्ड वाले क्वेश्चंस आपको पता है ना, जो हमने क्लास में डिस्कस किए हैं, है ना, सेवन जो प्रॉपर्टी है उसमें से कोई एक प्रॉपर्टी यहाँ अप्लाई करनी होगी आपको। ओके, जैसे ये इंटीग्रल्स दिया हुआ है zero to d x by one plus tan x. Okay, आपको ये वाली प्रॉपर्टी यूज करनी है। कौन सी प्रॉपर्टी आपको पढ़ी है भाई, जीरो से ए वाली थी फंक्शन में f of x d x, क्या इसे हम रिप्लेस कर सकते हैं x को a माइनस एक्स से? ऐसे रिप्लेस किया जा सकता है, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी क्या इसमें यूज कर लें। यहां पर आपको क्या करना है, x को रिप्लेस करना है फटाक से और कुछ नहीं करना। जितना जल्दी हो उतना ज्यादा टाइम टाइम वेस्ट नहीं करना क्वेश्चंस में। dx बाई आप इसमें रखोगे वन प्लस टेन और यहां पर रिप्लेस कर दीजिए pi by four minus x. Okay बच्चों, यहां पर देखो, यहां पाई बाई टू होता तो चेंज होता, लेकिन pi by four minus x से ये बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। इसको आप एक्सपांड कर दीजिए, इसे ओपन कर दीजिए। आपको पता होना चाहिए ट्रिग्नोमेट्री, देखो कॉमन इंटीग्रल्स है और डेरिवेटिव वाले पार्ट पे इंटीग्रल्स, और इसमें दोनों में ट्रिग्नोमेट्री यूज होगा। तो टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला यहाँ अप्लाई करोगे तो टेन ए माइनस बी क्या होता है, tan pi by four minus tan x लिखूंगा upon one, one minus tan x बन जाएगा। डायरेक्ट कर रहा हूं यहाँ पर, देखो वन प्लस ये हो जाएगा one, one minus tan x divided by one plus tan x. आपको ये पता होना चाहिए फॉर्मूला भाई, इसको मैंने रिप्लेस किया ओनली, ठीक है। इसको आप आगे सॉल्व करोगे, वन प्लस टेन एक्स न्यूमरेटर में चला जाएगा एंड यहाँ पर वन प्लस टेन एक्स आएगा, one minus tan x, tan x से टेन एक्स कैंसिल हो गया है, टू बचेगा नीचे, ये टू लिख दिया हमने एंड डी एक्स। इसी का ही तो आपको क्या करना है, इंटीग्रल्स करना है। क्या कांस्टेंट बाहर आता है? जी हाँ बाहर आता है। कांस्टेंट को बाहर ले लीजिए, वन प्लस टेन एक्स का ही तो इंटीग्रल करना है। वन का कितना हो गया, एक्स हो गया, और टेन एक्स का कितना होता है बेटा, लॉग मोड सेक एक्स, और ये जीरो से पाई बाई फोर। तो जीरो से पाई बाई फोर आप लिमिट पुट कर दीजिए यहाँ पर, ठीक है। डेफिनेट वाला है, सी ऐड करने की जरूरत नहीं होगी, सिर्फ इसे सोल्व करना है, जो आपका आंसर होगा उसको लास्ट तक मेंशन करना है। तो स्टेप बाय स्टेप आपको सोल्व करके दिखाना है क्वेश्चंस, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चंस ये एनसीईआरटी में भी है, जरा ध्यान दीजिए, एनसीईआरटी में मिल जाएगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, ये क्वेश्चंस भी ऑलरेडी पूछा गया है। देखो अब देखो ये क्वेश्चन कहीं एनसीईआरटी में नहीं है, वेक्टर वाले चैप्टर से आया लेकिन वेक्टर में कहीं भी ये नहीं है, बट उस तरह का कॉन्सेप्ट वहां से लिया गया है। तो बच्चों इस तरह के क्वेश्चंस को हम किस तरह से डील करेंगे, देखिए पहले क्वेश्चंस को केयरफुली रीड करोगे, क्वेश्चंस में क्या गिवन है, क्या हमें निकालना है, क्या प्रूव करना है। If A vector B vector are two vector such that magnitude A vector plus B vector equal magnitude B vector दिया हुआ है, then prove that A vector plus two B vector is perpendicular to है। हमें तो क्या प्रूव करना है यार, परपेंडिकुलर प्रूव करना है। मतलब ये इस वेक्टर को किसके परपेंडिकुलर करना है, ए वेक्टर के परपेंडिकुलर प्रूव करना है। परपेंडिकुलर दो वेक्टर्स यदि परपेंडिकुलर होते हैं तो बच्चों दो वेक्टर परपेंडिकुलर होते हैं तो डॉट प्रोडक्ट और आपने वेक्टर प्रोडक्ट जरूर पढ़ा है। डॉट प्रोडक्ट में क्या होगा कि यदि सपोज कीजिए दो वेक्टर्स है ए डॉट बी, उनका परपेंडिकुलर है तो 90 हो गया एंगल, वो कितना मिल जाएगा, जीरो मिलना चाहिए, तो ए डॉट बी जीरो होना चाहिए। यहां पर कंप्लीट ये एक नया वेक्टर है और ये ए वेक्टर है, तो इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट कितना आना चाहिए, जीरो ही तो प्रूव करना है हमें। क्या जीरो प्रूव किया जा सकता है? यस, बिकॉज यहां पर यदि बच्चों यदि इस तरह से दिया गया हो, ये मैग्नीट्यूड बराबर दिए जाते हैं ना, तो यहां से आप क्या करोगे, सिंपल सी बात है भाई, आपको बिकॉज क्या गिवन है, ए दो वेक्टर्स है, ओके, तो गिवन है यहां पर A plus B that is magnitude of B vectors। आपको देखो ये मैग्नीट्यूड बराबर है ना इनका, तो इनका स्क्वायरिंग कर दिया करो इस तरह के। देखो आपको यहाँ पर आइडिया कैसे लगेगा कि एंगल कैसे लाएंगे, स्क्वायरिंग करेंगे तभी तो आएगा इसमें, तो बोथ साइड स्क्वायरिंग, तो यहाँ पर आपने स्क्वायरिंग कर दिया है। जब स्क्वायरिंग करेंगे बेटा देखो ये स्क्वायर कर दिया इसका, स्क्वायरिंग खोलेंगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर उसी से, तो magnitude of plus magnitude of B square, और यहां क्या आएगा बच्चा भाई, ए डॉट बी आएगा, ये ध्यान रखना है, A dot B, A dot B, क्योंकि ये वेक्टर की फॉर्म में है तो यहाँ डॉट लगा देना है, ठीक है, इक्वल ये मैग्नीट्यूड बी का स्क्वायर चल ही रहा है। Got it. क्या हम यहां से कैंसिल कर सकते हैं क्या, क्या हम ये कैंसिल कर सकते हैं क्या, ये चीज दोनों सेम है, वो कैंसिल आउट हो गई। क्या क्या बचा है, ओनली यही तो बचा है ना यार, magnitude A square plus two times A dot B और इक्वल इधर कितना हो गया, जीरो मिला, इधर कितना मिला, जीरो मिला। क्या इस चीज को, क्या इस चीज को हमें ये ध्यान देना है, कई बच्चे ध्यान नहीं देते। क्या होता है, सवाल तो समझ में आ जाता है, लास्ट में हमें क्या प्रूव करना है, क्या क्या बनाना है, तो थोड़ा आइडिया लगाया करो। देखो सोचने का मजबूर जरूर करेगा सवाल, नहीं तो नहीं बनेगा। आप क्या करोगे, ये ए डॉट प्लस ये ए प्लस टू बी चल रहा है और ये परपेंडिकुलर बोला जा रहा है, पर दैट मीन्स यही तो होगा ना, ए प्लस टू बी, इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट ए के साथ कितना मिलेगा, जीरो मिलना चाहिए, है ना, यही तो हमें प्रूव करना है। क्या आप इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट करके दिखा सकते हो? क्या जो लास्ट में लाइन आई है क्या ये वही सिमिलर लाइन है? क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं, क्या लिखा जा सकता है क्या? अच्छा ए को ऐसे ले लीजिए ना यार, A dot A dot common ले लूंगा तो ए प्लस।
टू, टू तो रहेगा ना, और बी बचेगा ना यहाँ पर, तो बी बच जाएगा इक्वल जीरो। क्या इसी फॉर्म को इस फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जा सकता है? बिल्कुल किया जा सकता है। देखो बच्चों, A dot A plus B तो हो गया ना यार, इनका दोनों का डॉट प्रोडक्ट कितना मिल गया, जीरो मिल गया। तो ये प्रूव हो चुका है, ये प्रूव हो चुका है। सर ये टू मार्क्स में पूछा गया सवाल है, ठीक है ना, दो नंबर में पूछा गया सवाल है। तो दो नंबर वाले क्वेश्चंस में आपको सिर्फ दो से तीन लाइन में ही आपको खत्म करना होता है। ओके, तो क्लियर हुआ चीज। तो यहाँ पर कोई ऐसा नहीं कि आपको एंगल निकालना है या कुछ और थ्योरी यहाँ पर अप्लाई करनी है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। ये क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा गया है। If A vector B vector are unit vectors and theta is the angle between them, then prove that sine theta by two equal half of magnitude A minus B. अच्छा, ये प्रूव करना है हमें, बात वही आ गई फिर से, अभी जस्ट मैंने बताया आपको इसका सॉल्यूशन। यहां पर क्या है, दो वेक्टर से यूनिट वेक्टर्स, तो गिवन क्या है बच्चों, यहां गिवन है ए वेक्टर, यानी कि ए वेक्टर्स दोनों यूनिट वेक्टर्स है, तो मैग्नीट्यूड कितना आ रहा होगा, वन आ रहा होगा। मैग्नीट्यूड कितना आ रहा है, वन आ रहा है। और थीटा क्या है, दोनों के बीच का एंगल है, हमें ये प्रूव करना है। तो ये कैसे प्रूव करेंगे, अब कई बच्चों को समझ में आएगा साइन थीटा बाई टू कैसे लेकर आए। आपको यहां से स्टार्ट कीजिए A minus B, A minus B का मैग्नीट्यूड गिवन है, क्या ए माइनस बी अपन लेकर इसका स्क्वायरिंग करके क्या ये फॉर्म्स बना सकते हैं बच्चों, ये ले सकता हूं, ठीक है ना। इसका स्क्वायरिंग कर दो, ओपन करो, तो इसका स्क्वायरिंग करूंगा तो वही चीज जो हमें लास्ट सवाल में देखा वही चीज कुछ इस तरह से मिलेगी, ए डॉट बी ऐसे लिखा जा सकता है, बिकॉज ए डॉट बी में एंगल भी आ जाएगा थीटा। ए और बी का मैग्नीट्यूड ऑलरेडी कितना है यहाँ पर वन दिया हुआ है, तो यहाँ वन मेंशन कर दोगे, वन और वन कितना हो गया बच्चों, टू हो गया है, माइनस टू और A dot B, is it correct, क्या सही चल रहे हैं। अब बच्चों यहां पर देखो ये चीज क्या हुई, क्या कॉमन आ रहा है, टू कॉमन ले लीजिए यार, टू कॉमन ले लीजिए, टू कॉमन ले लीजिए, वन माइनस, अच्छा A dot B, A dot B क्या होता है यार, ए डॉट बी में एंगल्स की बात की ना, एंगल भी तो आ रहा है यहाँ पर, तो A dot B that is magnitude A magnitude B and cos theta. Okay, तो यहां पर हम रिप्लेस करेंगे तो मैग्नीट्यूड इसकी जगह तो वन आ जाएगा, ये भी वन आ जाएगा और कॉस थीटा रहेगा बच्चों, ठीक है। तो यहां से देखो टू तो बाहर ले लिया है, कॉस थीटा ही लिख देता हूं, राइट, ये साइड में आप लिख सकते हो। अब बच्चों one minus cos, one minus cos theta, क्या इसको हम हाफ एंगल वाले फॉर्मूले में चेंज कर सकते हैं? वन माइनस कॉस थीटा क्या होता है, two sine square, two sine square theta by two, is it correct? तो two sine square theta by two हो गया है। क्या हम सही चल रहे हैं, क्या हम सही चल रहे हैं क्या बच्चों? देखो यहां पर देखो a minus b, a minus b और टू, ये टू टू कितना फोर, फोर साइन स्क्वायर थीटा। फिर यहां पर स्क्वायरिंग चल रहा था ना, ये स्क्वायरिंग चल रहा था, आप स्क्वायरिंग हटाइए तो क्या ये फॉर्म्स बन गई क्या? यहां से यही तो फॉर्म्स बनेगी। हाफ ये वन बाई टू आ रहा है तो यहां से टू बचेगा, राइट? तो ये टू को इधर लगा दीजिए और मैग्नीट्यूड ए माइनस बी और equal sine theta by two, ये हो चुका है प्रूफ। यही तो प्रूफ करना है हमें, यही तो प्रूफ करना है ना। ये आ गया भैया, और लास्ट तक बस ये ये लिखना है और इसके टू मार्क्स, ये टू मार्क्स में पूछा गया है, ठीक है ना। इसमें ज्यादा लिखने की जरूरत नहीं होगी, सिर्फ दो नंबर आपको लेना है। दो नंबर मतलब ये स्टेप मार्किंग होती है बच्चों, ये लिखा है तो इसका वन मार्क्स होंगे, फिर इसके वन मार्क्स होंगे, लास्ट तक आप करोगे। Got it? नेक्स्ट सवाल पर चलते हैं। नेक्स्ट सवाल है, देखो ये भी इंटीग्रल से पूछा गया है, इंटीग्रल्स ई टू ई की पावर एक्स और साइन टू एक्स, क्या इस तरह के क्वेश्चंस किए जा सकते हैं? अब कई बच्चे सोच रहे होंगे क्या इस तरह के सवाल पूछे गए हैं। यस, पिछले ही एक दो साल के अंतराल में ये क्वेश्चंस बोर्ड में, CBSE Board में पूछे गए हैं, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चंस में आपको पता होना चाहिए कौन सा फॉर्मूला लगेगा, बिकॉज यहाँ पर क्या लग रहा है, पार्ट्स मेथड लगा सकते हो, इंटीग्रल पार्ट्स मेथड से आप करोगे, जिसमें आईलेट के अकॉर्डिंग फर्स्ट सेकंड आप प्रायोरिटी देकर चलोगे। पता लग रहा है यहां पर ये सेकंड होगा, एक्सपोनेंशियल फंक्शन से ट्रिग्नोमेट्री फर्स्ट हो जाएगा ऑलवेज। तो इसमें आपको आई को लिख लिया करो, ठीक है ना, यदि नहीं दिया हुआ, ठीक है, आई मेंशन कर लिया करो सो दैट। अब यहाँ फर्स्ट सेकंड जो फर्स्ट फंक्शन माना है उसको हम छोड़ देते हैं, आईलेट के अकॉर्डिंग वो रूल आप लिख दोगे फॉर्मूला। तो साइन टू एक्स, यहाँ पर ई की पावर एक्स का हम इंटीग्रल्स करेंगे, minus d by d x, किसका भाई डेरिवेटिव होगा, जो फर्स्ट फंक्शन छोड़ा है sine two x, sine two x का इंटीग्रल्स करोगे, फिर सॉरी डेरिवेटिव करोगे यहाँ पर, फिर इंटीग्रल्स होगा e to the power x d x, बंद कर दोगे। अच्छा ये जो डी एक्स आया लास्ट वाला, लास्ट वाला डी एक्स इस वाले का कंप्लीट, क्योंकि यहाँ पर भी एक नया फंक्शन बनकर आएगा आपके सामने, नया फंक्शन आएगा यहाँ पर। तो इंटीग्रल्स साइन टू एक्स इसका कितना हो गया बच्चों, ई की पावर एक्स का ई की पावर एक्स होगा इंटीग्रल्स, और यहां से माइनस साइन टू एक्स तो टू कोस टू एक्स, इसका डेरिवेटिव करना है आपको, ना कि इंटीग्रल्स। इंटीग्रल्स सिर्फ इसका करना है जो पहले से ही होगा ई की पावर एक्स, और ये dx लास्ट वाला आपको dx लिख दिया है। ओके, तो देखो बच्चों टू, ये टू इज कांस्टेंट है, cos टू एक्स और ई की पावर एक्स फिर से रिपीट हो रहा है। अब फिर से रिपीट हो रहा है तो क्या करें भाई, क्या फिर से इसमें आईलेट रूल लगा दें, क्या पार्ट्स मेथड लगा दें? यस, इसमें फिर से पार्ट्स मेथड हम लगा देंगे। E की पावर x sin two x लिख दीजिए, ठीक है, माइनस ये टू ब्रैकेट लगाया करो यार, ब्रैकेट लगाया, कई बार माइनस प्लस के मिस्टेक्स हो जाती है यहाँ पर, तो ये ध्यान दो, ये नया सवाल बन गया है पूरी तरह से, क्या बन गया है, एक नया सवाल बन गया है। अब यहाँ पर इसको फिर से पार्ट्स मेथड लगाना है, पार्ट्स में वही ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया। ओके, जब इसमें फर्स्ट में cos टू एक्स, इसमें एंट्री लगा रहा हूं, और ई की पावर x का इंटीग्रल करेंगे, वो लिख रहा हूं मैं डायरेक्ट, ई की पावर x हो जाएगा, माइनस या माइनस आ जाएगा, इंटीग्रल्स भाई यहाँ पर, इसके बाद डेरिवेटिव होगा किसका, जो फर्स्ट फंक्शन छोड़ा था that is a cos 2x, cos 2x का डेरिवेटिव कितना होगा, minus two, minus two sine two x, minus two sine two x derivative, ठीक है। अब e की पावर x का इंटीग्रल्स e की पावर x लिया और लास्ट वाला dx लिख दिया बच्चों। क्या ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यहां से माइनस माइनस प्लस कर दीजिए, ओके है ना, ये कंप्लीट हुआ, बात समझ में आई। अब बच्चों यदि देखो ये ओपन करोगे ना ब्रैकेट, तो ये माइनस, ये प्लस हो चुका है, फिर से माइनस हो जाएगा, माइनस होगा क्या अंदर वापस से फिर से रिपीट हो रहा फंक्शन, e की पावर x sin 2x फिर से आ रहा है, e की पावर x sin 2x आ रहा है, क्या फिर से हम इसमें आईलेट अप्लाई कर सकते हैं? इसमें फिर से पार्ट्स मेथड लगाइए, पार्ट्स मेथड लगाएंगे तभी देखो पार्ट्स मेथड, अच्छा अब फिर से पार्ट्स लगा देंगे तो फिर से cos 2x आ जाएगा, cos 2x e की पावर x बनेगा। क्या हम इसको i से रिप्लेस कर लें, क्योंकि बार बार रिपीट होने वाला है, बार बार इसमें अपन काम नहीं करेंगे, इसको हम हटा देंगे because हमने यही तो फंक्शंस लिया है, और ये किसके इक्वल मानकर चले हैं, i के, किसके इक्वल मान के चले हैं, i के, तो क्या हम इसको i से रिप्लेस कर लें, ओके आई हो गया बेटे, ये क्या हो जाएगा, प्लस हो गया लेकिन उससे माइनस हो गया है, और ये माइनस आई क्या होगा, आपको इधर ट्रांसपोज करना है यार, है ना, आपको इधर एलएचएस साइड में ट्रांसपोज करना है। जब ट्रांसपोज कर दिया तो आई ये भी उधर जाकर प्लस हो जाएगा, तो कितना हो गया टू आई, ठीक है। अब टू आई इक्वल, कहीं बच्चे टू आई इक्वल आंसर छोड़ देते हैं, दैट इज रॉन्ग. आपको क्या करना है, हमें आई का वैल्यू निकालना है, इंटीग्रल्स निकालना है, ठीक है। तो टू से जो भी कांस्टेंट आया उसको वापस से डिवाइड करोगे आप, इधर आरएचएस में भेजोगे, ठीक है। तो इस तरह का क्वेश्चन देखो कितना सिंपल क्वेश्चन था। यदि आपके पार्ट्स मेथड पर आपकी पकड़ है, पार्ट्स आईलेट रूल आप जानते हो तो इजीली सॉल्व कर लोगे। इस तरह के क्वेश्चंस में आपको मार्क्स बिल्कुल भी नहीं कटवाना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, सारे क्वेश्चंस पर डिस्कस करेंगे। इंटीग्रल्स देखो इस तरह का क्वेश्चन से पूछा गया है, ये थ्री मार्क्स में पूछा गया सवाल है। अब बच्चों इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे करेंगे, दिखने में काफी वो लग रहा है कि किस तरह से किया जाएगा, बट इसका अब तीन मार्क्स में पूछा गया है तो थ्री मार्क्स के अकॉर्डिंग हमें इसमें लिखना पड़ेगा। टू एक्स आ रहा है, नीचे आ रहा है एक्स स्क्वायर प्लस वन और एक्स स्क्वायर प्लस टू। क्या हम इसमें लेट एक्स स्क्वायर को टी कंसीडर कर लें, भाई एक नया पैरामीटर कंसीडर करके चले, बिकॉज ऊपर मुझे पता लग गया कि टू एक्स डी एक्स इसका डेरिवेटिव मौजूद है, तो एक्स स्क्वायर को टी से कंसीडर कर लेते हैं और इसका डिफ्रेंशिएट कीजिए तो एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएट कितना हुआ, टू एक्स डी एक्स और डी टी। ओके, तो आपको क्या करना है, x square two x d x equal d t वाली फॉर्म में लिखोगे। ये डी एक्स उधर ही लिखा था लेकिन हम इधर कर लें क्योंकि एक्स के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं तो d t by d x इस तरह चल रहा हूं। अब बात करते हैं भैया, क्या टू एक्स डी एक्स को हम रिप्लेस कर सकते हैं डी टी के थ्रू? ये तो बात समझ में आती है। एक्स स्क्वायर को हमने टी माना है बच्चों, तो टी की जगह या एक्स स्क्वायर की जगह आप क्या रिप्लेस कर दोगे, t, तो टू एक्स की जगह ये हो गया dt और डिवाइडेड बाय नीचे क्या आ गया है t प्लस वन और t प्लस टू, इस तरह से लिख सकते हैं। ओके, क्या अब ये समझ में आया? अब ये आपको इजी लग रहा होगा, ये कौन से मेथड से हो जाएगा? पार्शियल फ्रैक्शन मेथड से। क्या इसको पार्शियल फ्रैक्शन से कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। पार्शियल फ्रैक्शन में करने के लिए आपने क्या कंसीडर किया, वन अपॉन टी प्लस वन और टी प्लस टू, इसको a upon t plus one b upon t plus two, क्या इस फॉर्म में लिख सकते हैं? यस। यहां से आपको ए और बी का वैल्यू निकालना तो निकाल सकते हो यार, ये इस तरह से मल्टीप्लाई कर लो, यहां से आ जाएगा, है ना, और ये बी टी प्लस बी आ जाएगा divided by t plus one और टी प्लस टू कर लोगे। क्या यहां से t plus one t plus two तो हट जाएगा। कंपेयर करके ए और बी दो ही अननोन लेकर चलेंगे क्योंकि दो ही यहां पर चल रहा है। ए और बी का वैल्यू आपको निकालना होगा। ए और बी का वैल्यू आप निकालोगे तो यहां से कंपेयर कर लोगे ये ए टी और बी टी, तो यहां से बेटा ए प्लस बी ये टी का कोफिशिएंट हो जाएगा, राइट, और इधर टी का कोफिशिएंट कितना है, जीरो है, तो टी का कोफिशिएंट जीरो हो गया इधर, ठीक है। और यहां से टू ए प्लस बी और टू ए प्लस बी ये किसके इक्वल हो जाएगा, इधर कांस्टेंट कितना है, वन है, बिकॉज ये कंप्लीटली क्या है, कांस्टेंट वाला पार्ट है, तो कांस्टेंट वन लिख दोगे, ये वन के इक्वल हो गया, राइट। तो a प्लस बी, तो क्या यहां से a बराबर माइनस बी हो गया है और ये वैल्यू यहां रख लोगे तो यहां से कितना माइनस टू बी और प्लस बी, तो माई बी इक्वल कितना मिल गया है मेरे को, माइनस वन मिल गया है, और a इक्वल कितना आ जाएगा, प्लस वन आ जाएगा। ये वैल्यू वापस से कहाँ रिप्लेस करोगे, हमें किसको हटाना है भाई, इसका पार्शियल फ्रैक्शन हमने ये ब्रेक किया, तो ए की जगह प्लस वन लिखोगे, बी की जगह माइनस वन, सिर्फ यही तो करोगे ना, इन्हीं का तो इंटीग्रल करना है, one upon t plus one d t कर दोगे और माइनस बाहर आ जाएगा one upon t plus two and d t. Okay, इसका इंटीग्रल कर दीजिए, ये हो गया l n mod t plus one minus l n फिर से हो गया है मॉड टी प्लस टू और प्लस यहां पर इंडेफिनेट वाला है तो सी आपको ऐड करके चलना है, सी नहीं भूलना है। टी की जगह वापस से लास्ट में आप रिप्लेस करोगे यार, टी की जगह आप रिप्लेस क्या करोगे, एक्स स्क्वायर, क्या रिप्लेस करोगे, एक्स स्क्वायर, ठीक है ना। तो यहाँ रिप्लेस कर दोगे तो आंसर आपको मिल जाएगा। क्लियर है बात, बात समझ में आती है आपको? देखो देखो <clears throat> इस तरह का ये एनसीईआरटी में क्वेश्चंस आपको मिल जाएगा, इस तरह कई तरह के सवाल हैं जहां आप इस तरह के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन है, देखो जो नेक्स्ट वाला सवाल है ये प्रोबेबिलिटी से पूछा गया है, ठीक है, और ये Three person A B C, सबसे पहले क्वेश्चंस को पढ़ लेते हैं भाई, क्या दिया हुआ है क्या नहीं दिया हुआ। Three person A B C apply for a job of manager in a private company. Okay, अब बेटो ये वाला क्वेश्चन है ना, इस तरह का क्वेश्चन मैं आपको बात बता दूं, इस तरह का क्वेश्चन एनसीईआरटी में नहीं दिया गया, पूरा इस तरह की वर्डिंग नहीं दी गई है। सवाल जो दिया गया इस तरह कॉन्सेप्ट वाला है, ठीक है। अभी अभी इस पर बताऊंगा कौन सा टॉपिक से ये सवाल पूछा गया है और कहां इस तरह के क्वेश्चंस आपको एनसीईआरटी में मिल सकते हैं, कौन सी एक्सरसाइज में। Three person ABC apply for a job manager in a private company. Okay, chance of their selection are in the ratio one is to two is to four. The probability that A, B and C can introduce changes to increase the profit of a company 0.8, 0.5 and 0.3 respectively. ठीक है, if increase in the profit does not take place, find the probability that it is due to the appointment of A. ठीक है, रीजन क्या पूछा गया लास्ट में, जिस किसके रेस्पेक्ट में प्रोबेबिलिटी पूछी गई है, प्रोबेबिलिटी जो पूछी गई है भैया, जो अपॉइंटमेंट ऑफ ए है, ठीक है, तीन आदमी थे, तीन आदमी ने क्या किया है, किसी प्राइवेट कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई किया, ठीक है। अब उनके जो सिलेक्शन का रेशियो है, फर्स्ट का जो है वन है, सेकंड का टू है, उसका फोर है। The probability that A, B and C can introduce changes to increase the profit, company के जो प्रॉफिट्स को इंक्रीज करने के लिए जो चेंजेस की प्रोबेबिलिटी है भैया तीनों के थ्रू है ना, तीनों ने जो बताई है 0.8, 0.5 और 0.3 है, ठीक है। If increase in the profit does not take place, find the probability that it is due to the, अच्छा जो प्रॉफिट नहीं हुआ उसके बारे में पूछा गया है, ठीक है, वो किसके कारण से, ए वाले जो पर्सन है उसके कारण क्या हुआ है। क्या इस तरह के क्वेश्चंस हमने किए थे, क्या इस तरह के सवाल थे बुक में? यस, आपने एक्सरसाइज बेस थ्योरम वाली, बेस थ्योरम वाली एक्सरसाइज में इस तरह के क्वेश्चंस थे, ठीक है, वर्ड प्रॉब्लम वाले, जहां पर आपने इस तरह के क्वेश्चंस पे, और यहां पर एग्जैक्ट इस तरह का सवाल नहीं था, लेकिन इसी पैटर्न पर सवाल वहां पर है। आपको समझ में आ गया होगा बेस थ्योरम में क्या होता है। बेस थ्योरम में क्या होता है, मोर देन वन इवेंट्स हो रहे होंगे और सारे इवेंट्स क्या होंगे, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव। क्या ये तीनों A B C mutually exclusive है? तीन आदमी है यार, तीनों अलग अलग आदमी है जो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, ठीक है। और एक इवेंट ऐसा होता है इनमें, एक इवेंट ऐसा होता है जो कॉमन हो रहा होता है, ठीक है, बात समझ में। बेस थ्योरम में क्या होता है, बेस थ्योरम आपको पता है ना, बेस थ्योरम, तो बेस थ्योरम में तीन इवेंट्स, यहाँ तीन इवेंट्स दिए हुए हैं, तीनों म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, एक इवेंट कॉमन है, कौन सा भाई? क्या यहाँ पर कॉमन इवेंट्स को अपन पता कर सकते हैं? A B C can introduce changes, तीनों को, तीनों क्या कर रहे हैं, introduce changes to increase the profit of company, ये दिया हुआ है, है ना। If increase the profit does not take, find the, तो अपन निकाल सकते हैं ना। क्या यहां पर देखो, let पहले तो आप तीनों के सिलेक्शन का, यदि क्वेश्चंस थ्री मार्क्स या फोर मार्क्स या फाइव मार्क्स में पूछा गया है, ये इस तरह क्वेश्चन थ्री मार्क्स में पूछे जाते हैं बेसिकली, तो यहाँ इवेंट कंसीडर कर लिएगा। लेट ई वन इवेंट्स, ये इवेंट इवेंट क्या बताएगा, सिलेक्शन ऑफ पर्सन ए, ठीक है ना। इसी तरह से ई टू इवेंट आप कंसीडर करोगे, सिलेक्शन ऑफ पर्सन बी की बात करेंगे। ई थ्री इवेंट्स बच्चों, selection of person C, okay, तीन तीनों हो चुके हैं। क्या इनकी इंडिविजुअली प्रोबेबिलिटी हमें पता है? देखो पी ऑफ ई वन यदि आपसे पूछा जाए, पी ऑफ ई वन कितना हो जाएगा, इनका रेशियो देखो वन टू फोर है, टोटल सेवन हो गया है और ए का है तो ये one by seven, right. P of E two, क्या पी ऑफ ई टू निकाला जा सकता है? टू बाई सेवन हो जाएगा। क्या पी ऑफ ई थ्री निकाला जा सकता है? यस, फोर बाई सेवन हो जाएगा। तीनों का निकाल लोगे, ठीक है। अब बच्चों एक कॉमन इवेंट जो हो रहा होगा, लेट कॉमन इवेंट्स को अपन या तो कैपिटल ई से मेंशन कर दीजिए, यहाँ E one E two three कर लिया है ई से। वो क्या है कि यह introduce changes to increase the profit of company, ये ये लाइन यहाँ पर सेम लिख सकते हो। भाई ई आपको बताना पड़ेगा ई क्या चीज है। कई बच्चे क्या करते हैं, डायरेक्ट करते हैं, प्लीज इस चीज का जरूर ध्यान रखना है, आपको इवेंट मेंशन करना है E one E two E three क्या माना है, ठीक है, और यहां पर उसके अकॉर्डिंग प्रोबेबिलिटी लिखनी होगी, बिकॉज यहां पर ये मेंशन छोड़ देते, ये करना भूल जाते हैं बच्चे, डायरेक्ट आप ये करते हो भाई ये कर, ये लिख लिया, ठीक है, दैट इज रॉन्ग। कहीं मार्क्स कट सकते हैं उसके, वन से हाफ से वन मार्क्स यहां पर काटा जा सकता है। तो ई, ई क्या माना है, कॉमन इवेंट हो रहा है, introduce changes to increase profit of a company, ये कंसीडर कर लोगे, ठीक है। अब यहां पर हमें निकालना है, क्या मैं ये निकाल सकता हूं P of E by E one, क्या बता सकते हो E by E one? E by E one का मतलब क्या हुआ है, ई वन कौन सा है, E one selection of A, और उसकी वजह से कंपनी में जो चेंजेस हुए हैं प्रॉफिट में, वो कितनी, उसके कितने संभावना बताई गई है, जीरो पॉइंट एट। कितनी है बच्चों, जीरो पॉइंट एट बताई गई है, जीरो पॉइंट एट बताइए, देखो ध्यान से, okay. Similar P of E by E two, अब आपको समझ में आ गया होगा ई टू का मतलब जो गिवन है, नीचे जो लिखते हैं जो ऑलरेडी हो चुका होता है। ई टू यानी कि दूसरा सिलेक्शन ऑफ बी की बात कर रहा है और ई तो कॉमन ही हो रहा है ना, तो ई मतलब इंट्रोड्यूस द प्रॉफिट में क्या चेंजेस हुआ, उसके चांसेस, तो उसके चांसेस कितना है बच्चों 0.5, ये प्रोबेबिलिटी डायरेक्ट दिया हुआ है। And P of E by E three, तो ई थ्री का मतलब सी का सिलेक्शन हुआ, उसकी वजह से कंपनी में कितना प्रॉफिट 0.3, ये तो हमने निकाला। बट क्वेश्चंस में क्या दिया हुआ है कि increase in the profit does not take place, does not take place नहीं होना चाहिए, उसके लिए पूछा गया है क्या हम इनका, इनका ऐसा निकाल सकते हैं, पी ऑफ कंप्लीटली 0.2 आ जाएगा इसका। कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट्स की प्रोबेबिलिटी निकाल लो इसका कॉम्प्लीमेंट्री की, जब ये सिलेक्शन हो रहा है उससे प्रॉफिट हो रहा है तो ये प्रॉफिट नहीं होने की बात करेगा, ठीक है, तो उसके चांसेस 0.2 होगा बिकॉज 1 में से 0.8 माइनस करना है। इसका भी सिमिलर है, आप निकालोगे पी ऑफ ई बार लगा दीजिए और ई टू कर दीजिए तो ये 0.5 ही हो जाएगा क्योंकि 1 में से 0.5 माइनस करेंगे तो 0.5 आएगा बच्चों। सिमिलर यहां से भी पी ऑफ ई बार ई थ्री, इसमें भी आप निकालोगे तो 0.7 आ जाएगा। ये क्यों निकाला, क्या रीजन था, पहले ये काम कर लेना भाई, लास्ट में बंद करना उसमें। यहां से या कीजिए ये पूरा निकाल लिया है। अब आप find the property of due to the appointment of, कि जो डज नॉट टेक प्लेस उससे प्रॉफिट वाला नहीं बता रहा है, तो उसकी एक ही वजह से प्रॉफिट ना हो कितने चांसेस होंगे, ठीक है ना। तो आप अकॉर्डिंग टू बेस थ्योरम, फिर आप बेस थ्योरम का यहां पर आप फॉर्मूला मेंशन करोगे, बेस थ्योरम का पूरा फॉर्मूला लिखोगे और क्वेश्चंस में यहां पर, यहां मैं लिख देता हूं या तो इसके अकॉर्डिंग देखो बेस थ्योरम अकॉर्डिंग टू, अब अकॉर्डिंग टू बेस थ्योरम लगा दीजिए। तो इसके अकॉर्डिंग क्या होगा, पी ऑफ हमें किसके अकॉर्डिंग निकालना है बच्चों, ये ध्यान देना है, ए के, ए के लिए निकालना है तो पी ऑफ क्या मैं ये लिख सकता हूं ई वन बाई ई, तो यहां से आ जाएगा P of E one into P of, अब ये बार वाला बात कर रहा है ना, तो आप यहां पर बार लगाना because does not take place वाली बात की है, तो यहां पर आपको इसका रिगार्डिंग ये आ जाएगा, है ना, पी ऑफ ई बार। तो अच्छा ये कंप्लीटली ई बार निकाला है, तो यहां से आप P of E by E one bar लगा सकते हो और नीचे सबका आ जाएगा P of E one into ये वाला सेम चलेगा, ये वाला सेम चला गया, यहाँ पर पी ऑफ ई टू, यहाँ पर आ जाएगा P of E by E two bar कर देना। तीन वाला है तो आप एक बार फिर से यहाँ पर लिखोगे, सारी वैल्यूज आपको यहाँ रखनी होगी, वन बाय वन मेंशन कर दो आप, सारी चीज रख दो धीरे धीरे, और कुछ नहीं है, आप चेंज नहीं होगा, ठीक है। इसे सोल्व करना है, जो भी आंसर आए वो फाइनल इसका आंसर होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Find the area bounded by the curve. ये क्वेश्चंस देखो, अब जो क्वेश्चंस इस बार जो पूछे जाने वाले हैं आपके 2023 में 11 तारीख को जो होगा, हो सकता है इस तरह का कोई क्वेश्चंस मिल जाए, क्योंकि एरिया बिटवीन टू कर्व्स वाला डिलीटेड है, सिंपल कर्व वाले रिलेटेड पूछे जाएंगे, तो हो सकता है इस तरह का क्वेश्चंस हो, क्योंकि ये एनसीईआरटी में नहीं है, लेकिन इस तरह के क्वेश्चंस बनाया गया है। ये सिर्फ एक कर्व दिया हुआ है, लाइन वाला है पार्ट, और एक लाइन से कवर एरिया पूछ लिया गया है। तो क्या हम बना सकते हैं भाई, इसमें कर सकते हैं? देखो यहां पर जो कर्व दिया हुआ है बच्चों, कौन सा कर्व है, y equal mod x minus one, and line जो लाइन दी हुई है y equal one. इस तरह क्वेश्चंस में आपको सबसे पहले ग्राफ बनाना होगा, कौन से पार्ट का एरिया हमें निकालना है वो शेडेड करके दिखाना है, उसका वन मार्क्स आपको मिलेगा। तो y equal mod x minus one, क्या इसका ग्राफ बनाया जा सकता है? कई बच्चों को इसका ग्राफ बनाना भी नहीं आता होगा, कोई दिक्कत नहीं है, because y equal क्या दिया हुआ है, मोड x माइनस वन। क्या इसको दो कैटेगरी में ओपन कर सकते हैं बच्चों? दो कैटेगरी में ओपन कर सकते हैं, because x minus one यदि पॉजिटिव होगा तो ये पॉजिटिव खुलेगा, है ना, तो x माइनस वन के अकॉर्डिंग ये खोल सकते हैं इसको, ठीक है। व्हेन x यहां से आ जाएगा ग्रेटर देन लूंगा तो x ग्रेटर देन वन के लिए पॉजिटिव खुलेगा, और x लेस देन वन के लिए बात करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, नेगेटिव खुल जाएगा। मतलब इसको अपन वन माइनस एक्स लिख सकते हैं या माइनस एक्स माइनस वन के फॉर्म में भी लिख सकते हो। क्लियर बात समझ में आ रही है? या फिर वन माइनस एक्स भी इसे लिखा जा सकता है। तो आपको पता लग गया ना यार, ये आ गया, ये आ गया। अब ये y इक्वल इसको ये मान लो और y इक्वल इसको ये मान लो, अब तो बना सकते हो ना ग्राफ, इसका इजीली ग्राफ बना लो। अब y इक्वल वन इसका तो इजी है, इसे निकाल लेंगे, तो कंप्लीट इसका जो ग्राफ बनेगा यहां ले लेते हैं, बिकॉज यहां पर आप क्रिटिकल पॉइंट्स निकाल लोगे, जो प्लॉट करोगे पॉइंट्स यहां पर आने वाला है वन, ये वन पर मेंशन होगा, तो दो लाइन इस तरह से बनेगी बच्चों, क्योंकि ये वन, ये y इक्वल वन पर भी कट करेगा, इधर से एक माइनस वन पर भी कट करेगा तो इधर जाएगा, यहाँ से अपन आगे भी बढ़ा सकते हैं, इस तरह से चलेगा। ओके, ये आगे नीचे तक चलेगा माइनस वन पर जाने वाला। बट हमें क्या चाहिए, अबव द एक्स एक्सिस, पॉजिटिव वाले में एक्स एक्सिस है ना, यहाँ पर बाउंडेड एरिया लाइन से, तो लाइन तो y इक्वल वन भी तो ड्रॉ करोगे ना, y इक्वल वन क्या होगा, पैरेलल टू एक्स एक्सिस, ये y इक्वल वन हो गया, y इक्वल वन हो गया है, y इक्वल वन और लाइन से, दोनों लाइन से कवर एरिया कौन सा नजर आ रहा है आपको भाई, ये वाला एरिया।
क्या ये एरिया अपन मेंशन कर सकते हैं? इसी का तो पार्ट एरिया पूछा है यार, इसको आपको शेडेड करना, ये कंप्लीटली आप पेंसिल से बनाओगे, ध्यान देना है भाई, है ना। यदि पेन से बनाओगे तो गलत हो गया तो आपको वहां दिक्कत आएगी। ये हो गया। अब ये एरिया वन है, ये जीरो है, ठीक है ना, आप निकाल सकते हो। अब इसका एरिया निकालने का तरीका क्या होगा, आप क्या करोगे, लाइन में से ये माइनस कर दोगे, ठीक है। पहले तो देखो इसमें से एक्स एक्सिस से बाउंडेड एरिया, नाउ एरिया, पहले मैं जीरो से वन लिमिट लगाऊंगा, वाई डी एक्स लिखेंगे, जीरो से वन वाई डी एक्स, मतलब लेकिन वाई कौन सा वाला, वाई लाइन वाला पहले लोगे, माइनस करूंगा वाई कर्व वाला, समझते चलना भाई। वाई लाइन क्यों, अरे लाइन ऊपर है ना यार, ये यहां से ब्रेक कर लो ना इसको, ठीक है। इस लाइन में से ये माइनस कर दूंगा तो ये वाला पार्ट आ गया, ओके। प्लस अब वन से कहां तक जाएगा, ये इंटरसेक्शन पॉइंट निकाल लेना आप, हो सकता है टू आ रहा होगा, ठीक है, यहां से यहां तक निकाल लोगे तो वन से टू तक चलेंगे, फिर जो भी पॉइंट ये ये पॉइंट निकाल लेना भाई, ठीक है। आप पॉइंट निकाल लोगे इंटरसेक्शन दोनों का, लाइंस का, तो लाइंस का इंटरसेक्शन यहाँ मिल जाएगा हमें, और यहां से यहां तक फिर वापस से <clears throat> ये वन से यहां तक, और लाइन में से किसको माइनस करोगे, इस वाले को तो माइनस करोगे ना, तो यहां पर y, फिर से line minus y curve dx, okay. बात समझ में आए, क्लियर है चीज। ये आप इस तरह से करके दिखाना पड़ेगा। एक आप ग्राफ बनाओगे या पॉइंट आउट अच्छी तरह से करना है, उसके बाद आप एरिया निकालोगे, लास्ट में एरिया आता है तो उसका यूनिट भी जरूर मेंशन कर दीजिएगा, स्क्वायर यूनिट, ठीक है। आगे चले तो इस तरह के क्वेश्चंस में आपको ध्यान रखना है बच्चों, और एनसीईआरटी में फर्स्ट वाली जो एक्सरसाइज है उसके क्वेश्चंस अच्छी तरह से कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिफरेंशियल इक्वेशन से पूछा गया था। डिफरेंशियल इक्वेशन ये लास्ट वाले लास्ट ईयर ही पूछा गया सवाल है बच्चों। अब देखो डिफरेंशियल इक्वेशंस में कौन कौन से मेथड हमने डिस्कस किए थे, जितने भी तीन मेथड्स है सॉल्विंग मेथड्स डिफरेंशियल इक्वेशंस, उसमें से कोई मेथड यहाँ लगने वाला है। डायरेक्ट सवाल आपको दिया जाएगा और इसमें यह नहीं बताया जाएगा किस तरह के मेथड से सोल्व होगा। आपकी प्रैक्टिस अच्छी खासी होनी चाहिए, अदरवाइज आप नहीं फोड़ पाओगे यार, आप पेपर को नहीं फोड़ पाओगे। बिकॉज अब यहां ध्यान दो, तीन मेथड, वेरिएबल सेपरेबल, होमोजीनियस और लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशंस। यहां पर कौन से मेथड से सॉल्व होगा, तो देखो क्या हम इसको आ, इस फॉर्म में लिख सकते हैं। पहले सबसे पहले क्या dy upon D x की फॉर्म में लेकर आओ यार इसे, है ना, बिकॉज ये y minus sine square x d x और माइनस टेन एक्स डी वाई ऐसा लिख सकता हूं, है ना बच्चों। क्या dy upon d x या डी एक्स को उधर भेज दें, y minus sine square x और माइनस टेन एक्स और dy by D x, ऐसे होगा।
आपको ये लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन फॉर्म में जाने वाला सवाल है, क्योंकि dy upon d x plus p y है ना इक्वल क्यू, उस फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। माइनस टेन एक्स को इधर लेकर आ जाइए, ये टेन एक्स और dy by D x इसको उधर भेज देंगे भाई, y को इधर रखिए और साइन को, क्योंकि साइन वाला x वाला टर्म्स है, ये x के टर्म्स में है, ये वाली फॉर्म्स हो गई, बिकॉज ये x में है। मुझे कैसे पहचाना भाई, मैंने कैसे पता कि यहाँ पर q, जो q dy upon d x वाली फॉर्म्स होती है ना, dy upon d x plus p y, complete इस फॉर्म में कन्वर्ट किया मैंने, इस फॉर्म में। Where is p and q, जो p और q आ रहा है बच्चों, p और q क्या होगा, फंक्शन ऑफ x या फिर कांस्टेंट होंगे। तो यहां पर y इधर आ रहा था, इसलिए यहां से आइडिया लग गया है कि क्लियरली ये इधर शिफ्ट होगा और ये इधर रहेंगे। तो dy upon dx यहाँ वन होना चाहिए इसका कोफिशिएंट, तो dy upon dx इस टेन एक्स से डिवाइड कर दीजिए, तो वन बाई टेन एक्स को हम cot x लिखेंगे और ये y चलेगा, इसको ब्रैकेट में डालिए और यहाँ से बेटा साइन स्क्वायर एक्स और टेन एक्स से डिवाइड कर दिया है, ये ध्यान रखना। नाउ कंपेयर करोगे तो p का वैल्यू कितना मिल गया है, यहाँ से देखो इससे कंपेयर कर लेंगे, वेयर is p, p का वैल्यू मुझे cot x मिल गया है एंड q का वैल्यू मुझे sine square x by tan x, तो इसको भी अपन चेंज कर लेंगे भाई, ये क्या है साइन बाई कोस हो जाएगा, है ना, कोस ऊपर आ जाएगा, साइन से कैंसिल हो जाएगा, साइन एक्स कोस, ये क्या आ गया साइन कोस, गॉट इट, सारी वैल्यू। अब इसका सॉल्यूशंस निकालने का तरीका आपको स्टेप ध्यान रखना है। इसके बाद यदि P और Q हमारे पास आ चुके हैं तो आप उसके बाद IF निकालोगे। क्या निकालोगे बच्चों, IF, integrating factor. तो how to find the integrating factor, e to the power p dx, e to the power p dx से आप निकाल लोगे। P का वैल्यू कितना है, cot x है, cot x का इंटीग्रल्स यहां लिखोगे तो e to the power cot x का इंटीग्रल्स कितना होगा भाई, ln mod sin x। समझ में आई चीज, समझ में आई भाई, ठीक है। Ln sin x, इसका बेस e है, ये वन हो गया, ओनली sin x लिखा जा सकता है, इससे क्या लिख लेंगे sin x। तो IF जो इंटीग्रेटिंग फैक्टर मिला वो sin x आ गया। नाउ सॉल्यूशन ऑफ दिस, इसका जो सॉल्यूशंस होता है बच्चों वो कैसे लिखते हैं, y into I F equal integrations q into I F and d x plus c, c पहले से ऐड करके चलेंगे इंटरफेस। Q और IF ऑलरेडी हमारे पास है, IF का वैल्यू sin x है, Q का वैल्यू ये लिखा हुआ है sin और cos, वो यहां मेंशन कर दोगे, यहां y into I F I के जगह रखोगे, उसे बस वापस से इंटीग्रेशंस करना है। क्लियर ये चीज, इंटीग्रेशंस काफी इंपॉर्टेंट, क्योंकि इंटीग्रेशंस का ही यूज डिफरेंशियल में काफी यूज हो रहा है, तो आपको इंटीग्रल्स वाला चैप्टर उसके सारे बेसिक फॉर्मूले सब याद होने चाहिए। लास्ट मोमेंट, लास्ट मोमेंट पर आपको दिक्कत ना हो बच्चों, इसलिए आप रिवाइज, प्रैक्टिस, बिकॉज mathematics में आपको प्रैक्टिस की काफी जरूरत पड़ती है।
जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे ना तभी आप, आप, आप पूरा मतलब युद्ध लड़ सकते हो यार, ऐसा नहीं होगा काम। आप वहां यदि किसी सवाल में ज्यादा टाइम लोगे, सोचोगे, तो आपका टाइम वेस्ट होगा, कंप्लीट पेपर नहीं होगा। थ्री आवर्स में थर्टी एट क्वेश्चंस आने वाले हैं सारे। ये मानकर चलो कि यहाँ सेवेंटी से एट्टी परसेंट आप कर लोगे, लेकिन कुछ क्वेश्चंस, कुछ सवाल चैलेंजिंग सवाल होंगे जिनमें टाइम लगेगा, पेपर लेंथी भी हो सकता है। लेंथी मतलब प्रैक्टिस अच्छी खासी है तो आप कर लोगे विद इन टाइम में, ठीक है। तो इस चीज का बिल्कुल आप अपनी मेहनत पर भरोसा रखो। एनसीईआरटी क्वेश्चंस और ये क्वेश्चंस पिछले साल के इसलिए लेकर आया हूं ताकि आप यहां देखकर आइडिया लगा सको। कई बच्चे क्या आलसी होते हैं, सोचते ही नहीं, देखते ही नहीं। ओके, तो बच्चों इस वीडियो को जरूर आप देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी लास्ट ईयर ही पूछा गया है। देखो मैं पिछले दो तीन साल, तीन से चार साल के सवाल इसमें डालकर लाया हूं यार। क्यों लेकर आया हूं? क्योंकि टेंडेंसी वही होगी, पेपर के जो बनाने का तरीका होगा, जो क्वेश्चंस आएंगे उसी के आसपास घूमने वाले हैं। कई क्वेश्चन होते हैं जो एनसीईआरटी से नहीं बिलोंग कर रहे हैं, लेकिन इस तरह पेपर्स में पूछे गए हैं यार। तो प्लीज इस चीज का जरूर ध्यान दीजिए, इसलिए लेकर आया हूं ताकि आपका पेपर अच्छा हो सके। बस मेरा मकसद यही है कि आपका क्वेश्चंस आप अच्छी तरह से करके आए मैथ्स का paper. Find the general solution of differential equation. Differential equations का फिर से सवाल पूछा गया, जनरल सॉल्यूशन। दो तरह के सॉल्यूशंस होते हैं इसमें, जनरल सॉल्यूशन और पर्टिकुलर सॉल्यूशंस। जनरल सॉल्यूशन सिर्फ आपको इसको सोल्व करना है, कोई भी एक मेथड से इंटीग्रल्स करना है, प्लस सी जो इंटीग्रेशन कांस्टेंट अपन ऐड कर रहे हैं वो जनरल सॉल्यूशन का टाइप होता है। पर्टिकुलर सॉल्यूशन में क्या होगा बच्चों, उसमें आपको कोई कंडीशंस दी जाएगी उस सी का वैल्यू निकालने के लिए, कांस्टेंट निकालने के लिए। तो यहां पर भी एक सवाल दिया, क्या इसमें अब ये डायरेक्ट दिख रहा है यार, डायरेक्ट दिख रहा है, कौन से मेथड से होगा, आपको पहचानना है सिर्फ मेथड। वो dy upon dx क्या है, होमोजीनियस वाली इक्वेशंस बन रही है, बिकॉज यहां पर मुझे आइडिया x क्यूब वाई क्यूब चल रहा है और एक्स स्क्वायर वाई की पावर वन है, तो ये भी तीन पावर हो रहा है यदि ऐड करके चले। क्या इसे हम dy upon dx की फॉर्म में लिख सकते हैं? यदि होमोजीनियस होता है तो ऑलवेज आप इसको कन्वर्ट करो dy upon dx की फॉर्म में। तो बच्चों dy upon dx की फॉर्म में होगा तो dy और dx ऐसे लिख लें, इस dx को इधर लेकर आ गए तो x स्क्वायर y और x cube plus y cube, क्या ऐसे लिख सकते हैं? होमोजीनियस है, it is the homogeneous differential equations, और homogeneous differential equations को किस तरह से सोल्व करते हैं वो दिमाग में पिक्चर पता होना चाहिए। यहां पर आप ये होमोजीनियस हो गया तो put y equal v x put किया रहेंगे, ओके, v भी यहां पर कांस्टेंट नहीं है, वेरिएबल है, ठीक है, y equal v x, because यहाँ dy upon dx आ रहा है, तो इसका डिफरेंशिएट आप करोगे y इक्वल we x, तो इसका डिफरेंशिएट करेंगे तो बच्चों क्या मिलेगा, dy by dx, x के रेस्पेक्ट में v प्रोडक्ट रूल अप्लाई कर दीजिए, v x का वन हो गया है प्लस x को छोड़ दीजिए और v का x के रेस्पेक्ट में dv by dx। क्या ये रिप्लेस, ये वाली चीज आपको यहाँ रिप्लेस करना है, इसको या तो इक्वेशन वन दे दीजिएगा, इक्वेशन वन दे दिया तो रिप्लेस कर दीजिएगा, dy upon dx जगह ये हटा, जहां y आ रहा है y की जगह vx रिप्लेस कर देंगे। नाउ इसकी जगह v plus x dv by dx equal x square, x square और y की जगह कितना रखना है, vx रखोगे, and x cube plus y cube, y की जगह कितना रखोगे, v क्यूब तो एंड x क्यूब हो जाएगा बच्चों। क्या ऊपर से x क्यूब बन रहा है, नीचे से x क्यूब, ये कैंसिल आउट हो गया है, तो यहां से v के फॉर्म में एक इक्वेशंस बनेगी, v plus x dv by dx equal x square plus x cube तो हो ही गया कैंसिल, तो v upon one plus v cube, ये वाली फॉर्म्स बनी है। अब सब इस v को भी उधर ही ट्रांसपोज करेंगे तो x dv by dx equal, तो क्या बच्चे यहां से अपन एलसीएम लेके सोल्व कर लें इसको, one plus v cube LCM आ जाएगा, v ये v आएगा तो माइनस v लिख सकते हैं इधर, ओके, तो यहां से मैं सोल्व करेंगे तो v माइनस इस v इधर मल्टीप्लाई होगा, v प्लस v की पावर फोर, इस v से v कैंसिल आउट हो गया है, ओनली यहां से माइनस v की पावर फोर और वन प्लस v क्यूब और x dv by dx ये बना है। क्या यहाँ वेरिएबल सेपरेबल मेथड अप्लाई कर सकते हैं? जी हाँ। क्या इन v को एक तरफ लेकर आ जाओ तो वन प्लस v और नीचे v की पावर फोर हो जाएगा dv और dx को उधर भेज दीजिए तो dx बाई x और ये कर दीजिए माइनस एक तरफ रखो। अब तो हो गया ना बाई फॉर्मूले में, कोई फॉर्मूला लगा दीजिए, इसको सेपरेट करके लिख लेंगे, v की पावर माइनस फोर का ही तो यहाँ पर इंटीग्रल्स करना है भाई, प्लस ये हट जाएगा वन अपॉन we का एल एन वी हो जाएगा यार, equal one minus l n x और प्लस ये आप लगा दीजिए, इसका इंटीग्रल भी करना है। बात समझ में आई? अब हो जाएगा क्वेश्चन यहाँ से सी लगाना है लास्ट में, भूलना नहीं है। v में आया है तो v तो हमने कंसिडर किया भाई अपनी मर्जी से, है ना, तो आप यहां से v का वैल्यू रिप्लेस करोगे, v का वैल्यू मिल गया y बाई एक्स, ये कहां रिप्लेस कर देना है लास्ट में।
ठीक है, तो इस तरह क्वेश्चंस में ध्यान देना है भाई। यहाँ पर डिफरेंशियल इक्वेशन से नंबर नहीं कटना चाहिए, सवाल इजी आने वाला है बच्चों। वहां से वहां से किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं डिफरेंशियल चैप्टर से, आपको ऑर्डर और डिग्री वाला, ऑर्डर डिग्री आपको क्लियरली आना चाहिए बनाना, ये वन मार्क्स में एमसीक्यू सेक्शन ए में पूछा जा सकता है, ठीक है। उसके बाद जो मेथड्स है, तीन मेथड्स, उस पर कोई सभी सवाल जहां तक ज्यादा चांस है होमोजीनियस और लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशंस के अच्छी तरह से कई तरह के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करके जाइएगा, ठीक है। यहां से मार्क्स नहीं कटना चाहिए इस चैप्टर से, मार्क्स कटेंगे तो इस चैप्टर, क्योंकि इंटीग्रल्स आपका वीक है, इंटीग्रल्स आपका कमजोर है, तो आप यहाँ मार्क्स जरूर कटाओ, क्योंकि आपको फॉर्मूले याद नहीं तो फॉर्मूले कैसे करोगे। इंटीग्रल्स जो कैलकुलस वाला पार्ट है वो काफी बड़ा पार्ट है, ठीक है, इसलिए आपको बेसिक्स जितने भी इंटीग्रल्स के फॉर्मूले याद तो होना चाहिए यार। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फाइंड द वेक्टर, ये वेक्टर वाले चैप्टर्स पूछा गया है। Find the vector equation of line passing through a point with position vector and parallel to the line. अच्छा अच्छा अच्छा, ये वेक्टर इक्वेशन ऑफ लाइन ये थ्री डी वाले चैप्टर से पूछा गया है, और थ्री डी वाला जो थ्री डायमेंशन है ना बहुत ईजी कर दिया है, उसमें प्लेन आपका कंप्लीट हटा दिया गया, प्लेन से एक भी सवाल नहीं पूछा जाने वाला यार, आपको सिर्फ लाइन से इक्वेशंस पूछी जाएगी और वहां पर डायरेक्शन रेशियो डायरेक्शन कोसाइंस वाले सवाल आने वाले हैं। तो बच्चों यहां से हम निकाल सकते हैं, क्या आप निकाल सकते हो find the equation of line passing through a point. आपको पता है ना भाई इसका डायरेक्ट फॉर्मूला है यार, ठीक है, सारे याद रखो। लाइन पास हो रही किसी पॉइंट से and parallel to the line joining, भैया याद आया, लाइन पास हो रही है, ठीक है ना, किसी पॉइंट से पास हो रही है, ये पॉइंट है, और ये लाइन किसी दूसरे वेक्टर के क्या है, पैरेलल है, क्या उसी तरह की सिचुएशन है? तो क्या इस लाइन का हम इक्वेशंस बता सकते हैं? जी बिल्कुल बता सकते हैं। हमने बनाया था ना इसका, यहाँ पे पी पॉइंट ले लिया था, जनरल इक्वेशंस बनाया था, इसका ए था पोजीशन वेक्टर, ये आर वेक्टर है, ये ओरिजिन है। तो line passing through a point and parallel to another vectors, तो what is the equation of this? तो इक्वेशन ऑफ दिस क्या होते हैं भाई, R vector A vector plus lambda B vector, यदि वेक्टर फॉर्म में पूछिए तो ये लिखना पड़ेगा। और बच्चों ये आपको ऑलरेडी पता हो, A what is the A, A वो होता है जिससे लाइन पास हो रही है। ये देखो ये यहां से गुजर रही है लाइन यार, उस पॉइंट से गुजर रही है, उसका पोजीशन वेक्टर मान के चलाऊं। पी क्या है, ये आर वेक्टर है, this is a general point, general point line पर बहुत सारे पॉइंट्स होंगे जनरल पॉइंट, और उसका वेक्टर फॉर्म में आर वेक्टर अपन लिखते हैं। ये इसके पैरेलल बताया गया है। तो जो lambda times of B vector आ रहा है, बी वेक्टर क्या है, जो पैरेलल है लेमडा टाइम्स है, ठीक है ना, ये बात समझ में आ गई। अब मुझे क्या रखना है, यहां पर वो पॉइंट रखना है, उस पॉइंट जिससे लाइन पास हो रही है, जिससे गुजर रही है, क्या ये इससे गुजर रही है, यही तो बोला पॉइंट विद पोजीशन वेक्टर्स। तो ए वेक्टर क्या कंसीडर करोगे, दिस वन। तो ए वेक्टर मुझे मिल गया है भाई, ए वेक्टर हो गया है two I cap minus J cap plus K cap, right. B vectors क्या होगा, जिसके पैरेलल है, अरे भाई पैरेलल टू लाइन ज्वाइनिंग। अच्छा ये दो दो के पोजीशन वेक्टर है यार, मतलब यूं मान के चलो ये पैरेलल है लेकिन यहां पर ये एक और इसका पोजीशन वेक्टर दिया गया, तो बी वेक्टर निकाल सकते हो इसमें से माइनस करके।
दो पॉइंट से पास हो रही है, तो आप इसमें से माइनस कर लो, इसमें से माइनस कर लेंगे तो ए तो ये सेम एज इट इज छाप दोगे, प्लस जो यहाँ पर लेमडा टाइम्स आएगा ना, यहाँ पर होगी ये आर वेक्टर कर लो, ये बी, इसमें क्या होगा, इसमें से माइनस करके लिखना है। क्लियर बात समझ में आई ना, क्योंकि ये क्या हो रहा है बेटा, जो जो पैरेलल बताया गया है ना, पैरेलल है तो ये ध्यान रखना है आपको, याद होगा कि डायरेक्शन रेशियो तो सेम होते हैं पैरेलल लाइंस के, तो ये दो दो पॉइंट से गुजर रहा है, दोनों के पोजीशन वेक्टर्स अलग अलग है, तो आप उसमें से उसके डायरेक्शन रेशियो कैसे निकालोगे, इसमें से ये माइनस कर, तो आई के प्लस टू जे के प्लस टू के के में से ये माइनस कर दीजिए, कितना हो गया टू आई के, टू जे के में से फोर माइनस टू जे बच जाएगा, और टू के में यहाँ से के के बच जाएगा, वो यहां पर रख दोगे बी की जगह। क्लियर है, आपको सिर्फ डायरेक्ट रखना, बस ये टू मार्क्स में पूछा गया सवाल है, पूछा गया है ना भाई, तो ये ध्यान रखना इस तरह के ये ये ना पूछ ये क्वेश्चंस, तो प्लीज आप इस तरह के क्वेश्चंस में ध्यान रखना है क्या क्या लगने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं find the general solution of differential. ये डिफरेंशियल इक्वेशन से पूछा गया क्वेश्चन से, देखो वही काम करना है यहाँ फिर से, डिफरेंशियल इक्वेशन से पूछा गया क्वेश्चन है। क्या dy upon dx इसको ऐसे लिख सकते हैं, dy by dx equal e to the power x and e की पावर माइनस वाई, है ना, एक्स स्क्वायर ई की पावर माइनस वाई। देखो ये जल्दी से पकड़ में इसलिए आता है क्योंकि आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो किए हुए हैं, इस तरह के सवाल किए हुए हैं, तभी आप कर सकते हो, अदरवाइज फिर सोचने में टाइम लगाओ आप, ठीक है। अब यहां से क्या e की पावर माइनस वाई आ रहा है ना, कॉमन ले लीजिए यार, e to the power minus y common ले लो, e की पावर x और एक्स स्क्वायर बच गया और dy by D x हो गया ये, है ना। क्या वेरिएबल सेपरेट कर ले, मुझे दिख रहा है भाई y वालों को भगाओ एक तरफ, x वालों को एक तरफ भगा लो, हो गया इंटीग्रल्स, इंटीग्रल्स करके आंसर आ जाएगा इसका। क्या इसको इधर लेकर आ जाओ तो dy e to the power minus y और dx को इधर भेज देंगे तो e की power x plus x square और ये dx हो गया बच्चों। क्या इंटीग्रल्स कर सकते हो दोनों साइड? अरे बिल्कुल कर सकते हैं, बच्चा बच्चा कर लेगा यार, है ना, हो जाएगा ना। e की पावर माइनस वाई ऊपर लेकर आ जाओ, e की पावर y हो गया तो e की पावर y का इंटीग्रल तो वही हो गया। इसका कर लोगे सेपरेट करके, प्लस सी एक तरफ ऐड जरूर कर देना भैया, प्लस सी ऐड कर देना, कर लोगे सवाल, ये हो जाएगा। ये क्वेश्चंस ऑलरेडी पूछे गए हैं भैया, ध्यान रखना है बच्चों भाई। देखो ये क्वेश्चन देखो, एवलेट, इसका इंटीग्रल्स करना है। अब जीरो से पाई बाई टू, फिर से दिमाग में घुमा लो भाई, जीरो से पाई बाई टू आया, जीरो से पाई बाई टू आया तो क्या लिमिट लगा सकते हैं? लगा सकते हैं, प्रॉपर्टी वाली लगा सकते हैं। प्रॉपर्टी कौन सी भाई, जो अभी इसी में आपने फर्स्ट वाला सवाल देखा था, जीरो से ए वाला, जीरो से ए वाला, क्या यहाँ रिप्लेस कर लो सबसे पहले। अब देखो इस तरह का सवाल है ना, एनसीईआरटी में नहीं है बेटी, लेकिन है, अभी बताता हूँ सवाल में क्या दिया। इस तरह का सवाल एनसीईआरटी में कहीं नहीं है, सेम इस तरह का, लेकिन अभी एक लाइन बाद आपको पता लगेगा कि ये एनसीईआरटी में है सर।
कैसे? इसको साइन कोस में बदल लो यार, पहले साइन कोस में बदलते हैं, है ना, बाद में प्रॉपर्टी लगाना। क्या इसको साइन कोस में ऐसे लिखूंगा, वन प्लस ये टेन एक्स है साइन में बदलिए, sine x by cos x की whole power two by three. अब इसको इस तरह से फॉर्म में लिखो, जीरो से पाई बाई टू, क्या यहां से cos x की power two by three divide cos x की power two by three sine x की पावर टू बाई थ्री, ऐसे लिख सकता हूं, ऐसे लिख सकता हूं। ये इस तरह का डिट्टो सवाल ये एनसीईआरटी में। अब क्या किया उस भाई साहब ने, इस तरह से बना के दिया है ना, सवाल इस तरह से दे दिया है। अब कई बच्चे जो होते हैं ना वो बोलते थे आउट ऑफ आया है सवाल, तो आउट ऑफ सिलेबस आया, आउट ऑफ आया। भाई कैसे आउट ऑफ आया यार, आपने मन लगाकर ढंग से सवाल किया ना तो हर सवाल सिलेबस के अंदर से ही होता है, आउट ऑफ सिलेबस नहीं होता। ठीक है, बोर्ड की बात कर रहा हूं, बोर्ड में अब एक लेवल होता है उसका, जो जितने भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो एनसीईआरटी के कॉन्सेप्ट बेस्ड पूछे जाते हैं। ऐसा नहीं कि ये सवाल चेंज हो, सवाल डिजिट और सवाल जरूर चेंज किया जा सकता है, लेकिन उसका मेथड वहां पर है। तो बच्चों अब इसको ये तो किया हुआ है ना आपने, क्या जीरो से ए वाली प्रॉपर्टी लगा दो, ये फर्स्ट हो गया है, इसमें जीरो से ए वाली प्रॉपर्टी यूज करेंगे तो यहाँ रखूंगा pi by two minus x, तो कोस किस में चेंज हो जाएगा, साइन में। तो दूसरा यहाँ पर आपको इक्वेशन जो मिलेगी जीरो से पाई बाई टू, तो बच्चों ये लिख लूं मैं डायरेक्ट साइन एक्स की power two by three, property लगाने के बाद ये कोस साइन में चेंज हो जाएगा, साइन एक्स की power two by three plus, और ये साइन कोस में बदल जाएगा तो cos two by three and dx. Can you add these uh, two equations, first and second, इसको नाम दीजिएगा, फर्स्ट इक्वेशन सेकंड इक्वेशन, दोनों को ऐड कर लीजिएगा, दोनों को ऐड कर लेंगे, ये फर्स्ट इक्वेशन हो गया, ये सेकंड इक्वेशन हो गया, दोनों को ऐड करूंगा तो टू आई टाइम्स, है ना बच्चों। देखो एलसीएम दोनों का सेम आएगा, ऊपर भी एडिशन सेम हो जाएगा, that is one d x, क्या है वन डी एक्स मिलेगा भाई जीरो से पाई बाई टू पे। वन डी एक्स कितना सिंपल हो गया है, वन डी एक्स मतलब एक्स ही एक्स ही तो होगा इसका इंटीग्रल, और जीरो से पाई बाई टू कर दीजिए और टू आई चलेगा तो आई का वैल्यू यहाँ से पाई बाई फोर मिल जाएगा। ओके, तो ये हो गया सवाल। ये देखो इस थ्री मार्क्स, थ्री मार्क्स तीन नंबर मिल रहे हैं यार। तो आपको ऐसा घबराना नहीं है कि इंटीग्रल्स का सवाल आया है तो आपको उसको अटेम्प्ट जरूर करना है, क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, आइडिया लग जाएगा आपको, एक बार में नहीं बनेगा तो दूसरी बार में आपको दिमाग में पता लग जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर से देखो, ये सवाल देखते पता लग गया होगा भाई ये प्रोबेबिलिटी से पूछा गया और पता लग रहा है कि बेस थ्योरम पर बेस्ड है, है ना। इस तरह के सवाल ऑलवेज कहाँ होते हैं बेटा, बेस थ्योरम से। आप पढ़ लो इसको। In a factory machine A produce 30% of total output, machine B produce 25% and machine C produce the remaining output. The defective items produced by machine A, B, C, तीनों से ही डिफेक्टिव आइटम्स निकल रहे होंगे, 1%, 1.2%, 2% respectively. An item is picked at random from a days out and found to be defective. अच्छा, found to be defective. Find the probability that it was produced by the machine. देखो, found to be, तो मोर देन तीन इवेंट्स होते रहते हैं भैया, कुछ ना कुछ इवेंट्स चलते रहते हैं इस तरह के क्वेश्चन। बेस्ड थ्योरम में यही तो खासियत है, जल्दी से पकड़ में आ जाता है सवाल कि भैया ये तीन इवेंट्स या चार इवेंट्स होंगे और लास्ट में उसमें से ही एक आदमी के बारे में या मशीन के बारे में या आइटम के बारे में पूछ लिया जाएगा। तो मशीन बी के बारे में पूछ लिया, भाई दूसरे को पकड़ लिया इसने, भाई दूसरे प्रोड्यूस किया, ठीक है। कि अब बच्चों इसको लिखने का तरीका क्या होगा, किस तरह से अप्रोच करेंगे सोल। आपको देखो यहां पर मेंशन करने पड़ेंगे इवेंट्स। इवेंट्स कैसे, E one, E two, E three इस तरह से मान लिया करो, है ना। ज्यादा सोचो मतलब कि कौन से मान है, आपको डायरेक्ट करना है सवाल यार। यहां पर कंसीडर कर लो भाई, लेट भाई तीन इवेंट्स हो रहे हैं, ए बी सी तीन है, है ना। तो ई वन क्या हो जाएगा, ई वन यहाँ बताएगा कि जो आ, क्या प्रोड्यूस कर रहे हैं भैया, ये ये प्रोड्यूस क्या कर रहे हैं, आउटपुट क्या, अच्छा ठीक है मान लेते कोई प्रोड्यूस कर रहे हैं डिफेक्टिव आइटम्स, अच्छा तो यहां लिख लो आइटम प्रोड्यूस बाय मशीन है, राइट, ए के थ्रू मान लिया है। ई टू इवेंट्स किसको मान के चलोगे, जो आइटम्स होगा प्रोड्यूस बाय मशीन बी, और ई थ्री वाला किसके मान के चलोगे, item produce by C. Okay, तीनों के मान लिया। क्या इनकी प्रोबेबिलिटी हम निकाल सकते हैं, क्या इनकी प्रोबेबिलिटी निकाली जा सकती है? तो पी ऑफ ई वन निकाल लेंगे भाई, थर्टी परसेंट हो रहा है, तीस परसेंट दिया हुआ ना, तो डायरेक्ट लिखिए भैया थर्टी परसेंट, यानी कि थर्टी परसेंट है तो इसको हंड्रेड लगा दीजिए, थ्री बाई टेन, ठीक है। पी ऑफ ई टू आप निकाल सकते हो, ये कितना है भाई यहाँ पर पच्चीस परसेंट है, तो ये वन बाई फोर कर लोगे। पी ऑफ ई थ्री आप निकाल सकते हो, पी ऑफ थ्री रिमेनिंग बोला है, ठीक है, तीस और पच्चीस यहाँ पर आप पचपन हो गए और पैंतालीस परसेंट बचा है, तो फोर्टी फाइव बाई हंड्रेड ये कर लोगे, ठीक है, रिमेनिंग बोला है। अब डिफेक्टिव आइटम प्रोड्यूस बाय, तीनों ही मशीन के द्वारा डिफेक्टिव आइटम तो निकल रहा है ना, अब कितना कितना निकल रहा है, ए के थ्रू कितना एक परसेंट, बी के थ्रू वन पॉइंट टू और सी के थ्रू टू परसेंट निकल रहा है। क्या हम यहां पर एक कॉमन इवेंट्स मान सकते हैं, लेट ई कैपिटल ई जो कंसीडर कर रहे हैं, ये क्या हो रहा है कि <clears throat> machine produce by defective items, ठीक है ना, ये फाउंड टू बी डिफेक्टिव। अच्छा यहां पर जो तीनों से निकाला गया फाउंड टू बी मान लो, फाउंड टू बी डिफेक्टिव आइटम, ये लिखना पड़ेगा आपको यार, ये लिखना पड़ेगा बच्चों, ये ध्यान रखना है। ई क्या माना है, ठीक है। तो डिफेक्टिव आइटम्स मान लिया है। अब यहां पर आपको वही one by one P of E by E one निकालूंगा, ये निकालना पड़ेगा। इसका मतलब ऑलरेडी इस तरह का सवाल आया है अभी इसमें, वो समझा दिया मैंने। ई वन, ई वन मतलब जो हो चुका है, ई वन मतलब मशीन ए को अपने पकड़ लिया है, और ई डिफेक्टिव, तो मशीन ए के थ्रू डिफेक्टिव आइटम्स कितना निकाला गया, <clears throat> वन परसेंट, कितना है वन परसेंट, तो वन बाई हंड्रेड, तो कितना हो गया वन बाई हंड्रेड लिख लें, गॉट इट। इसी तरह से P of E by E two आप निकालोगे, P of E by E three निकालोगे ना, तो सारी प्रॉपर्टी आ गई, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू बेस थ्योरम किसके बारे में पूछा गया है, मशीन बी, तो बेस थ्योरम लगाने का तरीका आपको याद है ना भाई, आप क्या रखोगे बेस थ्योरम, तो इसमें पी ऑफ, अब किसके बी के थ्रू पूछा गया तो बी अपन ई टू माना है, वो यहाँ ऊपर लिखते हैं बेटा, ठीक है। और बी के थ्रू जो डिफेक्टिव आइटम्स है वो कॉमन इवेंट्स यहाँ लिख दोगे जो दिया हुआ है, ये तो गिवन है ना ऑलरेडी, ये तो गिवन है हमें, ओके। तो P of E two by E हमें फाइंड आउट करना है, क्या करना है, ई टू बाई ई, तो हो जाएगा। आई थिंक, आई होप आप कर लोगे इस सवाल को, ठीक है। तो ये क्वेश्चन देखो, इस तरह का सवाल जो ऑलरेडी पूछा गया है, ये एनसीईआरटी में डिटो नहीं है, लेकिन कुछ इसी तरह से डेटा चेंज करके यहाँ क्वेश्चन बनाया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये है एमसीक्यू वाला क्वेश्चन, 2020 के पेपर में पूछा गया है, ये प्रॉपर्टी बेस्ड वाला है। If A is a square matrix of order three such that A into adjoint of A, यहाँ पर क्या दिया हुआ है ten I, then determinants of adjoint of A. अरे प्रॉपर्टी बेस्ड बीच बीच में क्वेश्चंस दिए हुए हैं, आप डिटरमिनेंट्स वाला चैप्टर उठाओगे ना तो रिमार्क करके लिखे गए हैं, वो जरूर जरूर पढ़ के जाना है आपको यार। क्या देखो ये दिया हुआ है ना, ये प्रॉपर्टी तो होती है, क्या इसकी प्रॉपर्टी नहीं पता, और वो डिटरमिनेंट्स ये पता है भाई, डिटरमिनेंट्स क्या इसका वैल्यू क्या होता है, कितने ऑर्डर का है ये, भैया थ्री थ्री क्रॉस थ्री ऑर्डर का है एडजॉइंट ऑफ ए। तो यहां पर कितना आ जाएगा, थ्री माइनस वन यानी कि टू कर लूं, है ना, एन माइनस वन वाला, ठीक है। अब एडजॉइंट ऑफ है, हमें डिटरमिनेंट्स का वैल्यू नहीं पता, क्या ये भी तो एक बच्चों, अरे मेरे बच्चों क्या ये होता है, ये भी तो एक प्रॉपर्टी बताती है। ये क्या है, ये इस तरह से होता है ना, ऑलरेडी क्लास में भी डिस्कस किया हमने, ऐसे लिख सकते हैं इसे। कंपेयर करोगे तो डिटरमिनेंट ए का वैल्यू कितना आ गया, टेन आ गया है ना, तो डिटरमिनेंट ए में जो कितना मिल गया, टेन मिल गया, वो यहां रख दोगे भैया, टेन का स्क्वायर कितना, सौ, कितना आ गया सौ, यानी कि सी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। कितना हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह के देखो, इस तरह के क्वेश्चंस देखो Sample Papers में भी दिए हुए हैं, Sample Papers में दिए हुए हैं, तो वहां से भी इस तरह प्रॉपर्टी बेस्ड डिटरमिनेंट्स में वन मार्क में जरूर प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चन आएगा। तो एडजॉइंट वाली जो प्रॉपर्टी है, डिटरमिनेंट से रिलेटेड जो प्रॉपर्टी है, ठीक है ना, इस तरह के वाले वो जरूर आप पढ़कर जाइएगा। बात समझ में आए ना, क्लियर है चीज।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं भाई। एवुलेट, क्या ये क्वेश्चन कर सकते हो? One upon one plus tan x, yes कर सकते हैं भाई, साइन कोस में बदल लो यार, नहीं कर सकते हैं क्या? इसमें कोई लिमिट नहीं दी गई, बस आपको इंडेफिनिट वाला पार्ट सी है तो आप हो जाएगा ये क्वेश्चन ऑलरेडी, ये भी इस तरह का क्वेश्चन दिया है। फिर से देखो यहाँ पर एमसीक्यू वाला है, फिर थ्री क्रॉस, ये प्रॉपर्टी बेस्ड पूछा गया है यार, क्या कर सकते हो भाई? यस, फटाक से बच्चों ने आंसर दिया। हाँ, इसका वैल्यू आठ है और इसका डिटरमिनेंट ऑफ थ्री ए का वैल्यू पूछा है। क्या इस तरह की प्रॉपर्टी थी अपने? ये देखो बुक में लिखा हुआ है के ए है ना, इस तरह से लिखा था वहां पर, तो के की पावर एन और डिटरमिनेंट ऑफ ए लिखा जाता है भाई। क्या उसी तरह का सिमिलर क्वेश्चन है बच्चों? देखो देखो थ्री एन टू, इस तरह का सवाल पूछे जाते हैं और पूछे जाएंगे भाई, है ना। तो ये डिटरमिनेंट ऑफ ए थ्री है ना, तो डिटरमिनेंट ऑफ थ्री है, इसका वैल्यू क्या होगा? ये तीन क्या है, के की जगह है, तीन बाहर आएगा। किस ऑर्डर का ऑर्डर आपको पता करना है भाई, तीन ऑर्डर का ही। तो यहाँ पर एन की जगह कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ये थ्री की पावर थ्री हो गया, राइट। और डिटरमिनेंट ऑफ ए आप लिख दोगे तो थ्री की पावर थ्री तो कितना हो गया भाई, ये थ्री ट्वेंटी सेवन हो गया, ओके। और डिटरमिनेंट ऑफ ए का वैल्यू कितना है, आठ है, ठीक है ना, यही है ना, आठ है, हाँ प्लस का आठ, इसको मल्टीप्लाई आठ फिफ्टी सिक्स है ना, सिक्स यानी कि ओके ओके, डी आ रहा होगा टू हंड्रेड सिक्सटी आ गया ना, तो डी ऑप्शन हो गया। तो ये देखो इस तरह के क्वेश्चंस में आपको बिल्कुल भी चूक नहीं करनी यार, है ना, ये कटने नहीं चाहिए इस तरह के क्वेश्चंस में मार्क्स। नेक्स्ट आते हैं भाई, if y equal this one, ये फंक्शन दिया हुआ है और d two y upon d x इसका इक्वल टू, देखो यहाँ चार ऑप्शन है in the form of y, y के फॉर्म में आ रहे हैं चार ऑप्शन, सब जगह y नजर आ रहा होगा आपको। क्या इसका डेरिवेटिव कर ले फटाक से, डेरिवेटिव कर लेंगे तो dy upon d x मेरे पास मिल जाएगा, ये dy upon d x आ गया है, ए ये five a e to the power five x लिख लूं भाई, या minus five b two e to the power minus five x लिख लूं, है ना, ठीक है। पांच इसमें कॉमन आ गया है, ए ई की power five x minus b e की पावर माइनस फाइव एक्स ऐसा लिख सकते। ये फर्स्ट ऑर्डर आया, इसने डबल डेरिवेटिव पूछ लिया यार, डबल डेरिवेटिव। क्या अंदर वाला पार्ट, अच्छा इसको y रिप्लेस नहीं कर सकती, यहाँ माइनस आ रहा है प्लस आ रहा है, तो फिर से इसका डेरिवेटिव कर दो यार, पांच इसका करूंगा तो फिर से पांच a e to the power five x आ गया है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, फाइव बी ई की पावर माइनस फाइव एक्स आ जाएगा। बच्चों क्या यहां से पांच कॉमन आ गया, ये पांच कॉमन आ गया तो पच्चीस हो गया है। क्या अंदर वाला पार्ट y रिप्लेस किया जा सकता है? जरा गौर से देखो सवाल को, है ना, y तो पच्चीस वाई और ये आ गया है, तो डी टू वाई पॉइंट ये डबल डेरिवेटिव हो चुका है, <coughs> दो बार डेरिवेटिव करना है तो आ गया ना, तो d two y point d x square fifty fifty है ऐसा कुछ, पच्चीस वाई प्लस वाला प्लस वाला है, माइनस में नहीं आएगा, यस ओके, तो फर्स्ट ऑप्शन यहां पर करेक्ट है।
अच्छा, फिर से बड़ा प्यारा सा सवाल आया है, देखो integration x square e to the power x cube ये पूछा गया है, ठीक है। <clears throat> क्या हम कर सकते हैं इसे? बिल्कुल कर सकते हैं सर। कैसे? X square e to the power x cube, क्या इसको एक्स क्यूब को टी मान लो ना, डायरेक्ट नहीं करना, लेट एक्स क्यूब को आपको टी कंसीडर करना है, ठीक है, बिकॉज एक्स स्क्वायर दिया हुआ है, तो ये क्या हो गया थ्री, ओ नो, ये हो गया थ्री, ओ ये क्या हो गया भाई, क्या हो रहा है भाई, ओ नो। देखो क्या इसको लेट एक्स क्यूब को आप क्या मान लो भाई, टी मान लिया, यहां से three x square d x equal d t, is it correct, ऐसे लिख सकते हैं। एक्स स्क्वायर डी एक्स की जगह आप डी, ये थ्री को इधर लेकर आ जाओ, <coughs> इसकी जगह रिप्लेस कर देंगे अभी, है ना, एक्स स्क्वायर की जगह, तो हो गया ना क्वेश्चन यार। देखो ये हो गया, ई इसको टी माना है और डी डी एक्स की जगह क्या रख दो, x square d d t by, ये थ्री नीचे चलेगा, वन बाई थ्री बाहर ले लो, ई की पावर टी बाई ई की पावर टी का ई की पावर टी होगा तो वन बाई थ्री ई की पावर टी, और टी की जगह क्या रख देना भाई, सी तो आप रखोगे, टी की जगह क्या रखोगे, एक्स क्यूब रख दोगे। क्या फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है? बोलो भाई यस, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है, वन बाई थ्री पहला ऑप्शन सो हो गया कि ओके। तो वन मार्क्स वाले जो वन मार्क वाले हैं ना बेटा, आपको रफली सोल्व करना है, ये ध्यान रखना, सेक्शन ए में जो क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं आपको उनको रफली सोल्व करना है। रफली सोल्व करने के बाद यदि आंसर ए आता है तो ए मेंशन करोगे, और क्या आंसर आता है ये भी आप मेंशन करोगे, जैसे इसमें ये आया आंसर, जो भी आंसर आया वो यहां लिखोगे, ए आया तो ए यहां लिख दोगे, ये सॉल्यूशन नंबर वन हो गया। इस तरह क्वेश्चन नंबर डाल के क्लियर चीज सारे के सारे इस तरह से मेंशन करना है, वहां पर आपको गड़बड़ नहीं करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं भैया। यस, बहुत ही सिंपल सा सवाल है, ये क्वेश्चन पूछा गया है वन मार्क में। देखो कितना आसान सवाल है यार। I J K are unit vectors along the mutually perpendicular directions, ये क्या है, म्यूचुअली परपेंडिकुलर होते हैं, ऑलरेडी गिवन है। कौन सा ऑप्शन ट्रू है ये पूछा गया। क्या फर्स्ट ऑप्शन ट्रू होगा? आई डॉट जे यार, I डॉट जे करोगे ये तो क्या हो गया, डॉट प्रोडक्ट में किया, और आई जे वन तो मिलेगा ही नहीं, नाइनटी होगा, रॉन्ग हो गया। क्या ये होगा वन? ये भी नहीं होगा क्योंकि I J cross sine theta चलने वाला है और वन तो आएगा, अरे एन केप भी तो चलता है बाबू भाई, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये गलत है, ये गलत है। I dot K, I dot K करोगे डॉट और जीरो दिया हुआ है और म्यूचुअली परपेंडिकुलर है तो कोस 90 उसमें बनता है तो जीरो हो जाएगा, ये सही है भाई, इसको देखने की जरूरत नहीं है, वो भी गलत है, है कि नहीं, है कि नहीं, क्योंकि वह 90 हो जाएगा ना, क्रॉस प्रोडक्ट दिया हुआ है, जीरो नहीं आएगा। सी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे की तरफ। A B C D is a rhombus whose diagonal intersect, At point E then E vector, E B vector, E C vectors और E D vector is equal. ठीक है भैया, ये 2020 में पूछा गया है, ठीक है, ध्यान रखना है एमसीक्यू में, जो एमसीक्यू पार्ट में आते हैं। अब इसका वैल्यू क्या है, zero vector, AD vector, two B. भाई ये रोम्बस, रोम्बस आपको पता है ना भाई, जिसकी चारों साइड्स क्या हो बराबर हो, ये रोम्बस हो गया, ये रोम्बस हो गया, मान लेते हैं रोम्बस कर लेते हैं, ठीक है। ए बी सी और डी, डायगोनल्स की बात की ना, ठीक है, डायगोनल्स, डायगोनल्स। अच्छा रोम्बस की प्रॉपर्टी आपको पता है चारों साइड्स बराबर है। डायगोनल्स क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं 90 डिग्री पर, बाइसेक्ट करते हैं तो ये और ये दोनों आपस में बराबर होंगे भाई, ये दोनों आपस में बराबर होंगे, ठीक है। किस पॉइंट पर कर रहे हैं बेटा, ई पर कर रहे हैं, ये मान लो, तो ये ए इस तरह से मान लो, ठीक है। अब इस केस में <clears throat> यहां पर ई, ई ए, ई ए मतलब इसकी डायरेक्शन यू दी हुई है, ठीक है। ई बी, ई बी किधर है भाई, इसकी डायरेक्शन यू दी हुई है, और ई सी किधर, ई सी इसकी डायरेक्शन यू दी हुई है, और ई डी, ई डी मतलब इसकी डायरेक्शन यू दी हुई है। इन चारों का सम, बात समझ में, अरे यार इसके डायरेक्शन अपोजिट डायरेक्शन चल रही है, दोनों बराबर है, दोनों बराबर है, इन दोनों का सम करूंगा कितना, जीरो। ये दोनों बराबर है, अपोजिट डायरेक्शन में दोनों का सम करूंगा कितना, जीरो, तो ये भी तो जीरो। ये देखो ई ए और ई सी दोनों का पार्ट कितना, जीरो, ये भी और ये जीरो, तो फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा ना जीरो वेक्टर्स। क्या क्या चाहिए और इसमें यार, है ना, है ना, जीरो वेक्टर। बात समझ में आ गई ना, क्योंकि दोनों बाइसेक्ट कर रहे हैं, रियल है, दोनों इक्वल है, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में होंगे, तो वो ध्यान रखना है, ठीक है। यस, ये क्वेश्चन पूछा गया भैया थ्री डी वाले चैप्टर, म्यूचुअली लाइंस वाले में इस तरह क्वेश्चन पूछा जा सकता है। Lines, both lines are mutually perpendicular, दो लाइंस आपस में परपेंडिकुलर है, दोनों लाइंस आपस में परपेंडिकुलर है, तो आपको पता है ना एंगल्स कितना हो गया 90 डिग्री, और वहां से अपन रिजल्ट्स डायरेक्ट यूज करेंगे A one A two plus B one B two plus C one C two equal zero वाला। अब सबसे पहले जल्दीबाजी मत करना इस तरह क्वेश्चंस में यार, आपको लाइंस को गौर से देखना है, गौर से देखना है। गौर से कैसे, अरे भाई गौर से मतलब क्या ये लाइंस स्टैंडर्ड फॉर्मेट में है या नहीं, जनरल फॉर्मेट में है नहीं, वो देखना होगा। ये दोनों लाइंस क्या जनरल फॉर्मेट में है नहीं, यदि नहीं है तो जनरल स्टैंडर्ड फॉर्मेट में लेकर आओगे, उसके बाद वो रूल अप्लाई करोगे। परपेंडिकुलर है, वैल्यू ऑफ के निकाल सकते हो बेटा, x माइनस एक्स वन चल रहा है, यहाँ भी ठीक चल रहा है, यहाँ फोर माइनस जेड चल रहा है, तो इस जेड को आगे होना चाहिए, ठीक है, स्टैंडर्ड फॉर्मेट में नहीं है, तो यहां से जेड आगे ले लूंगा और माइनस फोर करूंगा और माइनस आएगा तो माइनस के को नीचे लिख लेना। सिमिलर x माइनस एक्स वन यहाँ ठीक चल रहा है, जेड दोनों एक, अब दोनों स्टैंडर्ड फॉर्मेट में हो गई। तो यहाँ बिकॉज दो लाइंस यदि परपेंडिकुलर होती है तो ये दोनों लाइंस परपेंडिकुलर है, तो इसके डायरेक्शन रेशियो और इसके डायरेक्शन रेशियो, ठीक है ना, डायरेक्शन रेशियो पता है ना आपको, इन दोनों के डायरेक्शन रेशियो प्रोडक्ट कितना मिलेगा, जीरो मिलेगा। एक्चुअली ये वाला A one A two plus B one B two और C one C two equal zero.
ये काफी इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, जरा ध्यान रखना है इसका भी। देखो क्या यहाँ से हम इस पहली वाली लाइन के डायरेक्शन रेशियो निकाल सकते हैं? डायरेक्शन रेशियो कितने आएंगे भाई, वन इंटू ए वन, ये A one B one C one consider करना है, ये A two B two C two मानना है। तो ए वन मुझे पता लग गया वन हो गया, तो ए टू कितना इधर के है, प्लस बी वन कितना हो गया वन हो गया है, बी टू कितना इधर दो है, प्लस सी वन कितना है माइनस के, ये ध्यान रखना यार माइनस के हो गया, अभी चेंज किया तो सी टू, सी टू कितना है माइनस टू, ये माइनस टू हो गया, और इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो। क्या यहाँ से के का वैल्यू निकाला जा सकता है? बिल्कुल निकाला जा सकता है। के भाई ये टू हो गया है और ये कितना हो गया है टू के और इक्वल जीरो है ना, प्लस का हो गया राइट, बिल्कुल सर। ये थ्री के आ गया है और ये माइनस टू को उधर के बराबर माइनस टू बाई थ्री, ऐसा है क्या कहीं? यस है भाई, फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट हो रहा है, फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो गया। गॉट इट? आगे बढ़े बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, प्रोबेबिलिटीज पूछा गया है, डाइस थ्रोन वंस, एक बार ही फेंका गया है। Let A be the event that the number obtained is greater than three, ठीक है, तीन से ज्यादा की बात कर रहा है। Let be the events that the number obtained is less than five, then P of A union B. यहां पर दो इवेंट्स कंसीडर कर लिए, ये, ये फर्स्ट वाला मान लो भाई greater than three, greater than three में कौन कौन से आ जाएंगे भाई, चार आ गया, पांच आ गया, छह आ गया। ओके, बी इवेंट्स मान के चलो यार, बी इवेंट्स में क्या आ जाएगा, number obtained less than five, पांच से छोटे वाले, पांच से छोटे वाले भाई एक आ गया, दो आ गया, तीन आ गया, चार आ गया, पांच नहीं लेना। इन दोनों का क्या, इन दोनों की प्रोबेबिलिटी निकाल सकते हो? यस निकाल सकता हूँ भाई। ये कितना है, three by three by six हो गया, ये वन बाई टू आ गया है, फिर से बंद हो गया है भाई। अरे क्यों बंद हो रहे हो तुम यार, हम्म। यहाँ से कितना आ जाएगा भाई, थ्री वन बाई टू कर लो तो ठीक है। पी ऑफ बी, क्या पी ऑफ बी निकाल सकते हो? ये कितने चार है, तो फोर बाई सिक्स करोगे तो टू बाई थ्री मिल गया, ठीक है। और दोनों का कॉमन क्या होगा यार, ए इंटरसेक्शन बी, क्या कॉमन आ रहा है? यस भैया, कॉमन कितना है, चार पाँच छः, यहाँ से चार कॉमन आ रहा है, ठीक है, ये फोर कॉमन आ गया, तो इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी हो जाएगी, यदि मैं प्रोबेबिलिटी की बात करूं A intersection B that is one by six हो जाएगी, कितनी होगी, one by six. P of A union B addition theorem से पूछा गया है भाई, P of A union B आपको पता हो, P of A plus P of B minus P of A intersection B. यहां पर मैं ढंग से बता रहा हूं, लेकिन ऑप्शन वाला है तो आप रफली सॉल्व कर सकते हो, ठीक है ना। तो ये वाला फॉर्मूला इसमें लगेगा बच्चों। क्या वैल्यू मेंशन कर सकते हो? बिल्कुल, यहाँ सारी वैल्यू रख दो, वन बाई कितना, वन बाई टू रखोगे, टू बाई थ्री और वन बाई सिक्स यहाँ रख दीजिए, आंसर मिल जाएगा, कर लोगे, हो जाएगा ये सवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये मैट्रिक्स से पूछा गया, इस तरह के क्वेश्चन पे सिंपल है, वन मार्क में जरूर पूछे जा सकते हैं। सिर्फ ए प्लस बी ये दे दिया, A minus two B equal then A, A निकाल सकते हो ना। दो इक्वेशन मान के चलो यार, दो इक्वेशन है, ठीक है, इनको माइनस कर दें, बात तो समझ में आ रही है, माइनस कर देंगे तो ए, अच्छा माइनस क्यों करते हो यार, ए डायरेक्ट निकालो ना, इसको टू से मल्टीप्लाई कर लो, इसको टू से मल्टीप्लाई कर लो, जब टू से मल्टीप्लाई करूंगा two A plus two B, पूरी पूरी चीज टू से मल्टीप्लाई हो जाएगी, ये टू हो गया, जीरो हो गया, टू हो गया, ये हो गया। अब इसमें से आपको ये ऐड करना है, क्या करना है, ऐड कर दें, बिकॉज प्लस टू भी ये वाला कैंसिल हो जाएगा, ये ऐड हो जाएगा तो थ्री ए हो जाएगा। दोनों मैट्रिक्स को ऐड करना है यार, ऐड करेंगे तो कितना हो गया, वन हो गया, ये वन हो गया, ये कितना हो गया, टू हो गया, और ये कितना हो गया, वन हो गया, ठीक है। तो ए का वैल्यू कितना आ जाएगा भाई, इस थ्री को इधर डिवाइड कर देंगे तो वन बाई थ्री, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है ना, एडिशन, ठीक है, हो जाएगा। नेक्स्ट वाला, find the value of sine inverse. Yes, इतने स्लाइड के बाद अब आया आईटीएफ वाला चैप्टर, जो सेकंड वाला चैप्टर है। बेटा सेकंड वाला चैप्टर बड़ा इजी चैप्टर है, सिर्फ आपको क्या करना है उसमें डोमेन से रेंज, डोमेन और रेंज वाले क्वेश्चन अच्छी तरह से ध्यान होना चाहिए। उनकी जो सिंपल टाइप वाली प्रॉपर्टी है, प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच, ठीक है ना, sine inverse, cos inverse, tan inverse, cot inverse, sec inverse, cosec inverse, वो टेबल अच्छी तरह से रट लेना यार, उससे रिलेटेड सवाल वहां से कोस सवाल चेंज करके आपसे पूछा जा सकता है। ये सिंपल सा सवाल है कि भाई साइन इनवर्स और sine minus seventy pi by eight ये पूछा गया है, क्या ये कर सकते हैं? अच्छा, इसमें रूल कौन से लगेंगे? हमारे पास रूल क्या था भाई, साइन इनवर्स और साइन एक्स, यहां पर एक्स लिखा जाता है भाई, ये क्यों? अरे ये एक्स ही क्यों आया, इन दोनों ने दोस्ती कर ली, भाग गए तो एक्स ही बचा, तो एक्स क्यों बचा? बिकॉज ये एक्स लाई करना चाहिए इसकी प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच के अंदर। किस में लाई करना चाहिए भाई? ये प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच, ये जरा ध्यान रखना, प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच। अब प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच क्या है भाई? साइन इनवर्स की x belongs to close interval minus pi by two से प्लस पाई बाई टू, क्या इसके अंदर लाई करना चाहिए, तभी जाकर ये हटेंगे, अदरवाइज नहीं हटाना, ठीक है। इसके अंदर यदि नहीं आता तो अपन कुछ रूल्स लगा के इस पे लेकर आएंगे। यहां पर देखो seventy minus seventy pi by eight जो बिल्कुल नहीं आ रहा, ये इससे बियॉन्ड जा रहा है, बाहर जा रहा है, माइनस नब्बे से प्लस नब्बे के बीच में नहीं है, ये क्या है, बिल्कुल नहीं है। अब क्या करेंगे, इसको लेकर आएंगे। सबसे पहले साइन माइनस थीटा, अरे साइन माइनस थीटा क्या होता है यार, ये माइनस को तो बाहर ले लो ना, तो ये जो माइनस है ये यहां लग जाएगा, ओके। और इसके आगे फिर से एक और रूल आता है, इसमें साइन इनवर्स माइनस एक्स होता है तो ये माइनस भी बाहर आता है इसमें, है ना, ये ध्यान रखना है। तो बेटा ये माइनस सबसे बाहर आ जाएगा, ये माइनस बाहर ले लिया। अब मैं क्या लिखूंगा भाई, ये साइन इनवर्स और साइन अब सेवेंटी पाई बाई एट बचा है। अब इसको मैं थोड़ा सा और चेंज कर लूँ भाई, साइन इनवर्स क्या सेवेंटी और इसको ऐसा लिख सकते हैं टू पाई, एट टू जा कितना सिक्सटीन और plus pi by eight, yes ऐसा लिख सकते हैं भाई, क्योंकि इन दोनों को ऐड करूंगा तो ये कितना हुआ एलसीएम लिया तो सोलह पाई प्लस पाई सत्रह पाई बनी और अपॉन एट। अब साइन पाई नहीं चेंज होगा, ठीक है, साइन इनवर्स लिखो बेटा, sine two pi plus pi by eight यानी कि साइन पाई बाई एट, ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। अब साइन पाई बाई एट, ये पाई बाई एट क्या आ गया, इसके प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच के अंदर आ गया, ठीक है। तो ये हट जाएंगे, ओनली हट जाएंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस पाई बाई एट, कितना मिल गया, माइनस पाई बाई एट, ये हो जाएगा। बात समझ में आ रही है भाई, क्लियर है चीज, ओके हो जाएगा ये। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे एग्जाम में, ये इस तरह के प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच, ठीक है, वन मार्क में या टू मार्क्स में भी डाला जा सकता है सेक्शन बी में, ठीक है। सेक्शन बी में पहला वाला सवाल ही यहाँ पर इस चैप्टर से मिल जाएगा। नेक्स्ट है find the value of integrals. इसका इंटीग्रल्स ये पूछा गया अभी सवाल, ये ऑलरेडी बोर्ड में पूछे गए हैं, जितने भी क्वेश्चंस हैं ना ये पिछले दो तीन साल के अंतराल में ही पूछे गए हैं बच्चों। ये मॉडुलस x माइनस फाइव को निकाला है वन से फोर, तो इस तरह के क्वेश्चंस को आप कैसे करोगे यार, ये मोड है ना, मोड को हटाने के लिए आपको ये ध्यान देना है कि एक से चार के बीच में जब चलेंगे तो किस में ये पॉजिटिव होगा, किस में ये नेगेटिव होगा। तो इसका तरीका क्या है यार, आपको क्या करना है, मोड x माइनस फाइव थोड़ा इस तरह से बांट लिया करो। X माइनस फाइव, भैया x माइनस फाइव को आप पॉजिटिव लेकर चलो, तो पांच को उधर भगा दिया तो ये बात हुई। जब x का वैल्यू पांच से बड़ा होगा तो ये काफी कितना होगा, पॉजिटिव ओपन होगा, मतलब x माइनस फाइव, बात समझ में आई। और x माइनस फाइव यदि लेस देन जीरो है तो x माइनस फाइव ये ऐसे लिख लूं, यदि x का वैल्यू पांच से छोटा होगा तो ऑलवेज नेगेटिव होगा, तो नेगेटिव होगा तो माइनस एक्स माइनस फाइव से आप ओपन करोगे इस बॉक्स को, मॉडुलस को, तो माइनस एक्स माइनस फाइव आप यहाँ लिख लोगे। अब यहाँ देखो वन से फोर में चले, वन से फोर के बीच में तो अरे भैया ये एक्स की तो वैल्यू है ना, जो ऑलवेज लेसर देन लेसर देन भैया फाइव है, फाइव से लेसर देन है तो ऑलवेज कितना होगा, नेगेटिव तो ओपन होगा यार, नेगेटिव ओपन होगा तो आप वन से फोर के बीच में माइनस एक्स माइनस फाइव, इसका ही तो इंटीग्रल्स करना है। क्या इसका इंटीग्रल्स कर सकते हो? जी बिल्कुल कर सकते हैं। अरे ये कितना हो गया, माइनस को दो बाहर पटको, एक्स स्क्वायर कितना, एक्स स्क्वायर बाई टू हो जाएगा और वन से फोर आप कर दोगे लिमिट, माइनस फाइव और ये कितना हो गया, एक्स हो जाएगा वन से फोर, फाइव डी एक्स का। तो यहां से इसे सोल्व कर लो, वन से फोर लिमिट लगा देना, माइनस से मल्टीप्लाई कर देना, आपका आंसर मिल जाएगा। देखो इस तरह का कितना सिंपल सा सवाल पूछा गया है, ठीक है। Next find x by x square plus three x plus two. क्या इस तरह के क्वेश्चंस कर सकते हैं? यदि आते हैं, चांसेस कम है, बट इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं बच्चों। ये वाले मैंने करवाए, इसमें देखो ऊपर एक्स आ रहा है, ऊपर दो, दो तरह के सवाल बनते हैं इसमें, दो तरह के कौन कौन से भाई, इस तरह का बनेगा आपका एक क्वेश्चन, ऊपर वन होगा नीचे क्वाड्रेटिक मिलेगी आपको, या फिर ऊपर क्या मिलेगा, कुछ ना कुछ फंक्शंस होगा और नीचे एक क्वाड्रेटिक मिल जाएगी, ठीक है, इस तरह का होगा। जब ऊपर वन हो नीचे क्वाड्रेटिक हो तो कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड से कर लोगे, कोई स्टैंडर्ड फॉर्मूले में आप कन्वर्ट कर लेना। और यदि इस तरह का हो पी एक्स जिसमें जिसमें आपको यहाँ पर डायरेक्ट इसका सब्स्टिट्यूट नहीं दिया गया है, सब्स्टिट्यूट मौजूद नहीं है, जब सब्स्टिट्यूट मौजूद नहीं है तो आप इसमें सब्स्टिट्यूट बनाओगे कैसे, बिकॉज इसका डेरिवेटिव यहाँ मौजूद नहीं है। तो यहाँ क्या करोगे, लेट एक्स, क्या इसको a d by d x X square three x plus two और बी के फॉर्म में लिख लोगे, ठीक है, इस फॉर्म में। तो यहाँ से आप करोगे, यहाँ पर क्या कर दोगे, जो न्यूमरेटर में जो लिखा है उसका डेरिवेटिव कर लोगे, तो टू एक्स प्लस थ्री यहाँ बन जाएगा और प्लस बी यहाँ पर आप ऐड करके चलोगे। तो इस मेथड से आप सॉल्व करके देखना है। इस तरह क्वेश्चन एनसीईआरटी में दिए हुए हैं, प्लीज़ उस तरह के क्वेश्चंस में आप अप्रोच कीजिए। यहाँ पर मैं इसको सॉल्व नहीं करूँगा अभी। ओके, नेक्स्ट कुछ और क्वेश्चंस देख लेते हैं भाई। देखो ये क्वेश्चंस 2019 में पूछा गया सवाल है ये। ओके, और क्या पूछा गया इसमें, इसका सॉल्यूशन भी डायरेक्ट लिखा हुआ है। The three rotten apples are mixed with seven fresh apples. Find the probability distribution of number of rotten apples if three apples are drawn one by one with replacement. कौन सा है विद रिप्लेसमेंट, ना कि without replacement. Find the mean of number of rotten apples. Mean, mean तक आपका कंप्लीट चैप्टर आ रहा है प्रोबेबिलिटी में भैया। उसके आगे वेरिएंस, एसडी और बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन बर्नौली ट्रायल से रिलेटेड सवाल नहीं पूछे जाएंगे। तो जो थ्री रोटन एप्पल्स, तो मीन निकालने का तरीका आपको पता है ना, जो भी उसमें चीज हो रही है सबसे पहले आप रैंडम वेरिएबल्स में कंसिडर कर लोगे कितने कितनी बाहर हुआ है, उनके कॉरेस्पॉन्डिंग आप प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट, जितने भी रैंडम वेरिएबल हो गए ना उनकी प्रोबेबिलिटी आप फाइंड आउट करोगे। तो प्रोबेबिलिटी के बाद आप उनके मीन निकालोगे। तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है जरा देखो ये चीज, यहां पर देखो <clears throat> रोटन एप्पल कितना है, थ्री है, फ्रेश एप्पल कितना है, सेवन है, टोटल कितने हो गए टेन। अब एक्स यहां कंसीडर करते हैं, जब मीन निकालते हैं ना बच्चों तो आपको यहां रैंडम वेरिएबल कंसीडर करना पड़ेगा, नंबर ऑफ रोटन एप्पल्स, ठीक है। तो नंबर ऑफ रोटन एप्पल्स यहाँ काम किया हुआ है, हम क्या कर रहे हैं, find the one by one, one by one, ठीक है, three apples one by one निकाल रहे हैं विद रिप्लेसमेंट। तो यहाँ एक्स क्या क्या वैल्यू ले सकता है, जीरो हो जाएगा, वन हो सकता है, टू। तो एक्स जो मान के चलें वो जीरो हो सकता है, वन हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, तीन बार काम हुआ। अब जीरो वन टू थ्री का मीनिंग क्या है ये भी जरूर समझ लेना है आपको। यहाँ कंसीडर करना भाई एक्स एक्स जीरो का मतलब ये हुआ जब आपने काम किया तो उसमें एक भी रोटन एप्पल नहीं आया, है ना। ये तो बोला एक्स अपने किसको माना था, रोटन एप्पल्स को, नंबर ऑफ रोटन एप्पल्स को। तो एक्स जीरो का मतलब हो गया एक भी रोटन एप्पल नहीं आया, फ्रेश एप्पल वहां से निकल कर आए, ठीक है। एक का मतलब क्या हो, एक रोटन एप्पल आ रहा है, बाकी दो क्या आ रहे हैं, फ्रेश आ रहे हैं। दो का मतलब क्या, दो फ्रेश आ रहे हैं और एक, सॉरी दो रो, रोटन एप्पल आ रहे हैं और एक फ्रेश आ रहा है। तीन का मतलब क्या हुआ, तीनों ही क्या है, रोटन एप्पल। अब बच्चों यहाँ क्या काम कर, क्या काम करना है, एक इवेंट मान लिया getting a rotten apple event, ठीक है। अब पी ऑफ ई कितना हो जाएगा, थ्री बाई टेन, उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, थ्री बाई, बिकॉज उस बॉक्स में रोटन एप्पल कितने हैं, थ्री हैं और फ्रेश एप्पल कितने हैं, सेवन है। तो यहां से P of E dash seven by ten हो जाएगा। ई डैश का मतलब हो गया फ्रेश वाला, ठीक है। एक्स बराबर जीरो के, देखो एक्स बराबर जीरो के रिगार्डिंग इसने प्रोबेबिलिटी निकाल ली है। क्या एक्स बराबर जीरो किसको बता रहा था, P of E dash, P of E dash into P of dash, किसको, फ्रेश एप्पल को, रोटन एप्पल नहीं लेना उसमें।
विद रिप्लेसमेंट वाला है या ध्यान देना है, पहली बार में जो बॉक्स से एप्पल निकाला है वो फ्रेश एप्पल आया, तो फ्रेश एप्पल होने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, सेवन बाई टेन इंटू फिर से उसको विद विद रिप्लेसमेंट तो वापस से उसमें रख दिया गया है, एक भी एप्पल कम नहीं हुआ, तो उसकी फिर से दूसरा एप्पल निकाला तो वो फ्रेश आ रहा होगा, तो फ्रेश एप्पल की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, फिर से सेवन बाई टेन, फिर से सेवन बाई टेन, तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये three forty three by one thousand. Now P of X equal one के लिए आप क्या करोगे भाई, P of X equal one का मतलब एक क्या आ रहा होगा उसमें रोटन एप्पल, बाकी दो फ्रेश, ठीक है। तो आप यहाँ पर तीन कंडीशंस बनाकर चलोगे। काम यह हो सकता है ना, पहली बार निकाला तो पहली बार में एक रोटन एप्पल आ गया, दूसरी बार में फ्रेश आ रहा हो, थर्ड थर्ड बार में निकाला वो फ्रेश आ रहा हो, फिर ये कंडीशन, इसलिए तीन से मल्टीप्लाई किया है, ध्यान रखना, तीन से मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ लिख देंगे वहां पर वैल्यू आ जाएगी। इसी तरह सारी वैल्यू निकालेंगे, एक प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बना देंगे, ये ध्यान रखना है। मीन में प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बनाकर दिखाना है। एक्स जीरो वन टू थ्री, इनके कॉरेस्पॉन्डिंग जो भी प्रोबेबिलिटी आई है वो यहाँ पर मेंशन कर दोगे। फिर उसके बाद मीन कैसे निकाला जाता है, मीन में सिर्फ आपको रैंडम वेरिएबल को उनके कॉरेस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करना है, इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, प्लस इसको इससे और इसको इसका इससे, तीनों को सबको ऐड कर देना है, तो हमारे पास मीन आ जाएगा इसका। ओके, तो ध्यान रखना है बच्चों, इस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए, इस तरह का सिमिलर क्वेश्चंस बर्नौली ट्रायल्स में है, लेकिन ये मीन में बनाया गया सवाल, ठीक है ना, अपने एनसीईआरटी में है इस तरह का सवाल। नेक्स्ट वाला, in a shop X 30 tins of ghee of type A and 40 tins of ghee type of B which look alike are kept for sale. ठीक है, बात समझ में आ रही है। वाइल इन शॉप वाई, दूसरी शॉप पर गए, similar 50 tins of ghee of type A और 60 tins of ghee of type B are there. One tin of ghee is purchased from one of the randomly selected shop and is found to be type B. Find the probability that it is purchased from. अच्छा, ये कुछ उसी तरह का आ रहा है ना भाई, फीलिंग <coughs> बेस थ्योरम वाला लग रहा है कुछ। यहाँ पर दो काम हो गए, दो काम, दो शॉप हो गए। दो शॉप का मतलब ये समझ लो यार, ये एक्स दुकान है और ये क्या है, वाई दुकान है। ओके, एक्स शॉप पर भाई क्या है, thirty tins of ghee of type है, यहाँ पर थर्टी और ये टाइप ए वाले हैं, और फिफ्टी फोर्टी जो फोर्टी हैं वो टाइप बी वाले घी वाले हैं। एंड नेक्स्ट वाई वाले जो, जो बोला है वाई शॉप में फिफ्टी टीन्स ऑफ घी, तो यहाँ फिफ्टी लग लेते ए टाइप वाले हैं। <coughs> Sixty tin of ghee of type B, तो यहाँ पर सिक्सटी वाले हो गए। गॉट इट, दोनों तरह के हैं, ये दिया हुआ। One tin of ghee is purchased. अब देखो one tin is purchased from one of the randomly selected shop, ये ध्यान से पढ़ा करो भाई, ये दोनों शॉप, दो शॉप पर गया, एक, एक खिलाड़ी गया कोई, भाई कौन से शॉप को अब दोनों से ले रहा है, लेकिन पहले तो उसको सेलेक्ट करना पड़ेगा। भैया मैं एक्स दुकान पे गया, पहले इस पर गया, ठीक है, इसमें से काम कर लिया, फिर दूसरी दुकान पर आया, इसमें से काम कर लिया, इसमें सामान ले लिया। अब पहले मैंने मान लीजिए एक्स शॉप को सेलेक्ट किया, तो यहाँ पर वही ये बेस थ्योरम पर बेस पहुंच गया भैया। इवन क्या मान लोगे, ये सिलेक्टेड शॉप एक्स, ठीक है, ये मान लोगे। ई टू किसको मान लोगे, ये वाई वाले को मान लोगे यार, शॉप वाई, ठीक है, ये शॉप वाई, दोनों को मान लिया। ओके, अब दोनों की प्रोबेबिलिटी कितनी हो जाएगी बच्चों, रैंडमली सेलेक्ट किया है तो पी ऑफ ई वन और पी ऑफ ई टू दोनों की सेम हो जाएगी, हाफ तो हो जाएगी, हाफ वन बाई टू, ये वन बाई टू निकाल लिया। उसके बाद काम क्या हुआ, एक कॉमन इवेंट हुआ, ठीक है, उनमें से एक सामान निकाला घी का, ठीक है, is found to be type of B, ठीक है, फाउंड टू बी, तो यहाँ पर इवेंट मान लेना कि जो टीन का डिब्बा आया है ना, found to be type of B. तो अब P of E by E one निकाल सकते हो। इसके बाद क्या निकालोगे, P of E by E one, ये ई वन पहले एक आता है बेस थ्योरम में, ई वन मतलब मैंने ये सेलेक्ट कर ली दुकान, इसके अंदर गया, मुझे टाइप बी का चाहिए, तो इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी हो जाएगी, टाइप बी कितने भैया चालीस है, टोटल कितने हैं सत्तर हो गए। ओके, इसी तरह से P of E by E two, दूसरी दुकान में जाऊंगा, ई टू मतलब दूसरा दुकान, उसके अंदर टाइप बी चाहिए, टाइप बी sixty, sixty by one hundred, one hundred ten हो गया, ठीक है, एक सौ दस, ठीक है। उसके बाद बी वाला पूछा है ना, परचेड बाई सोम, तो बेस थ्योरम के अकॉर्डिंग लगा सकते हो ना। ओके, तो ये वाला सवाल और इससे पहले वाला जो सवाल किया था रोटन एप्पल्स वाला, ये दोनों और में पूछे गए थे, इंटरनल चॉइस में पूछे गए सवाल। अब दोनों ही कितने अच्छे सवाल है यार, ध्यान देना। तो Bayes theorem that is very important यार, बेस थ्योरम के एक एक क्वेश्चंस आप सोल्व करके जाइए उसके एग्जाम पर, क्योंकि उस चैप्टर से बेस थ्योरम से केस स्टडी सवाल भी बनेगा, और सवाल नहीं बनेगा तो इस तरह के सवाल वहां मिलेंगे आपको। ओके, ज्यादा क्योंकि कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए, तभी जल्दी ज्यादा जल्दी जल्दी पेपर आपका सोल्व होगा। ओके, नेक्स्ट वाला, find the vector Cartesian equation of line which is perpendicular to line equations. ये उसी तरह का सवाल है, ध्यान दो बेटा, दो लाइन से, ये दोनों लाइन से, ठीक है ना। अब passes through the point this one, also find angle between the lines, ये भी निकाल लेंगे। बट क्वेश्चंस क्या पूछा है, find the vector of Cartesian, दोनों ही टाइप का, यदि सवाल में दोनों टाइप पूछा है तो दोनों टाइप में आपको रिप्रेजेंट करके दिखाना है। Which is perpendicular to lines with equations. अब एक लाइन ऐसी हो गई, हमें उस लाइन का इक्वेशन चाहिए, मान लीजिए लाइन है, ये दो लाइन, ये दो लाइन, ये दूसरी दो लाइन के इक्वेशंस गिवन होंगे, ये लाइन इस पर और ये लाइन इस पर परपेंडिकुलर गिवन है। बात समझ में आ रही है ना। अब जो लाइन हमें निकालनी है, इसका इक्वेशन हमें निकालना है, वो इस पॉइंट से गुजर रही है, तो लाइन का इक्वेशन तो बना सकते हैं ना, passing through a point, a line passing through a point one one and one. कैसे करेंगे भाई, तो वो कार्टेशियन फॉर्म में लेकर चलो भाई, x माइनस और नीचे इसका आ जाएगा डायरेक्शन रेशियो, हमें नहीं पता direction ratio, y minus y one इसका b लिख लीजिए, z माइनस जेड वन इसका c लिख लीजिए, ये इक्वेशन होगी कार्टेशियन फॉर्म में, ठीक है बेटा। ए बी सी इसके डायरेक्शन रेशियो है। अब क्या होगा, ये लाइन इस पर परपेंडिकुलर है और यही लाइन इस पर भी परपेंडिकुलर है, है ना, बात समझ में आ रही है ना। तो परपेंडिकुलर, यदि दो लाइन आपस में परपेंडिकुलर होती है, अभी एक रिजल्ट यूज किया था एमसीक्यू वाले में, वहां पर दोनों लाइन आपस में परपेंडिकुलर है तो दैट मीन्स उनका डायरेक्शन रेशियो का प्रोडक्ट ऑलवेज वन मिलेगा। तो इनका डायरेक्शन, तो इस लाइन के डायरेक्शन रेशियो वन टू फोर है और इसके एबीसी है, तो क्या हम लिख सकते हैं वो रिजल्ट्स को, ए को वन से मल्टीप्लाई करूंगा ए आ जाएगा, प्लस बी को टू से करूंगा तो टू बी मिलेगा भाई, सी को फोर से करूंगा तो फोर सी इक्वल कितना आ जाएगा जीरो। ठीक है, एक तो ये रिजल्ट। दूसरा रिजल्ट यहां से कर सकते हैं कि two A plus three B plus four C equal zero. क्या हम ऐसा लिख सकते हैं, क्या हम इस तरह का बना सकते हैं बच्चों, ये ध्यान देना है। तो ये देखो दो इक्वेशंस फॉर्म हो गई, क्योंकि ए को इससे, क्योंकि ये लाइन इस पर परपेंडिकुलर है तो हम रिजल्ट्स यूज करेंगे। अब यहां से हमें एबीसी का वैल्यू निकालना है। अब दिक्कत क्या है, दो इक्वेशन है, तीन अननोन है, कैसे हम निकालें? आपको इसको क्रॉस मल्टीप्लाई के थ्रू निकालोगे, ए बी और सी इस तरह से लिख लेना। ओके, एबीसी इस फॉर्म में लिख लोगे। अब एबीसी के फॉर्म से लिख लिया है। अब ए का वैल्यू निकालने के लिए आपको क्या करना है, फर्स्ट वाले टर्म्स को हाइड कर लो, क्रॉस क्रॉस मल्टीप्लिकेशंस यूज कीजिए। नाउ टू फोर जा एट हो गया है, माइनस फोर थ्री जा ट्वेल्व हो गया। <clears throat> फिर बी वाले कंटे बी का वैल्यू निकालना, बी को हाइड कर लो। यहां से हम चल रहे हैं तो यहां से कितना ए वन टू टू थ्री और कितना हो गया यहां से फोर। अच्छा, ये इसको मल्टीप्लाई कर दो, <clears throat> यहां पर क्या लिखेंगे वन और टू और टू और थ्री, टू और थ्री और फिर फोर। ठीक है, इसको इससे एट हो गया माइनस या कितना, अच्छा रुको रुको मिस्टेक हुआ क्या कुछ, सॉरी सॉरी, बी का वैल्यू निकाल रहे हैं ना अपन, इसको हटाओ, बी का वैल्यू हाइड कर ली, ये हट गया। <clears throat> अब हमें ये निकालना है, तो ये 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 मल्टीप्लाई कर लो यार, कितना हो गया फोर माइनस एट, सी का वैल्यू निकालोगे तब दोनों का आपस मल्टीप्लाई करना है, ये कितना हो गया थ्री और minus four. Okay, A upon ये माइनस फोर हो गया है, बी अपॉन ये माइनस फोर हो गया है और सी अपॉन ये माइनस वन आ गया है। तो माइनस तो हटा सकते हो आप, तो ए का वैल्यू माइनस फोर हो गया, बिकॉज ये किसके इक्वल है, लेमडा के इक्वल है, कुछ ना कुछ कांस्टेंट के इक्वल है। तो A equal minus four lambda आ गया, B equal minus four C minus lambda आ गया। ये वैल्यू कहाँ रिप्लेस करोगे, लास्ट में यहाँ रिप्लेस करनी है, मतलब डायरेक्ट वैल्यू रख सकते हो, यहाँ पर चार रख लोगे, यहाँ पर चार रख लोगे, यहाँ वन रख लोगे। गॉट इट, क्लियर है? माइनस माइनस हटा दीजिए, बात समझ में आई ना। तो इस तरह के क्वेश्चंस ये थ्री मार्क्स में पूछा जा सकता है बेटा, कुछ कंडीशंस दी जा सकती, डायरेक्ट इक्वेशंस नहीं कि दो लाइन दूसरे परपेंडिकुलर है, इस पॉइंट से गुजर रही है तो हम निकाल सकते। Also find the angle between the given lines, angle भी निकाला जा सकता है। एंगल यहाँ गलत पूछा, एंगल किसके बारे में पूछा गया, एंगल तो यहाँ परपेंडिकुलर दिया हुआ है ना लाइंस के बीच में, ठीक है, ये मिस्टेक हुआ यहाँ पर।
हो जाएगा भी सवाल, ठीक है। तो ये थ्री डी वाले चैप्टर से पूछा गया है क्वेश्चन से। नेक्स्ट, <clears throat> अच्छा इस तरह का क्वेश्चन एक सवाल आपको मिलने वाला है भैया डिटरमिनेंट्स वाले चैप्टर से। अब जो हमने टेस्ट ऑर्गेनाइज किए थे उसमें कई बच्चों के क्वेश्चंस गलत हुआ है, किस मेथड से कर रहे थे, वो क्रैमर रूल यूज कर रहे थे कई क्वेश्चंस में। एक्स वाई जेड का वैल्यू निकालना है, ए यहाँ दिया हुआ है, then find A inverse, using A inverse solve the following system of equations, right. बच्चों इस तरह के क्वेश्चंस में आपको क्रैमर रूल यूज नहीं करना, पहले बात बता देता हूँ, क्रैमर रूल अपने एनसीईआरटी में नहीं है, ये डिलीटेड है। डिलीटेड क्या है ही नहीं भाई, ये इसको यूज नहीं करोगे यार। हमें मैट्रिक्स मेथड से ही एक्स वाई जेड का वैल्यू फाइंड आउट करना है। ओके, आपको ए दिया हुआ है तो ए इनवर्स निकाल सकते हो। ए इनवर्स कैसे निकालोगे? ए इनवर्स इस फॉर्मूले से निकाल लोगे, adjoint of A divided by determinant, जैसा कि यहाँ दिया हुआ है, ये ए दे दिया, ठीक है ना। इसका सबसे पहले डिटरमिनेंट्स चेक कर लेना, एडजस्ट करेगा डेफिनेटली, एक वैल्यू आ जाएगी, नॉन सिंगुलर होना जरूरी है, नॉन सिंगुलर में मतलब डिटरमिनेंट्स का वैल्यू नॉट इक्वल जीरो। अब यहाँ पर आपको एडजॉइंट ऑफ ए निकालना है, एडजॉइंट ऑफ ए ये निकाल रखा है आपको, एडजॉइंट ऑफ ए निकाल मतलब सबके कोफैक्टर्स आपको निकालने पड़ेंगे और फिर उसका ट्रांसपोज करके मैट्रिक्स फॉर्म लिखनी पड़ेगी। फिर ए इनवर्स एडजॉइंट ऑफ मिल गया, उसके डिटरमिनेंट से डिवाइड कर दोगे तो हमारे पास ए इनवर्स आ गया। अब इस ए इनवर्स का यूज इसमें यूज होगा बेटा, ये कुछ देखो, जब इसको मैट्रिक्स फॉर्म में लिखोगे, ए इक्वल करके लिखोगे एक मैट्रिक्स फॉर्म में, यहाँ कैपिटल एक्स के फॉर्म में लिखोगे एक्स वाई और जेड, ये लिखना है इसमें, और जेड इक्वल जो बी लिखोगे कांस्टेंट 11 माइनस फाइव और 3, ये तो लिखोगे जो दिया हुआ है। यहाँ पर एम एक्स और एन के फॉर्म में यहाँ पर मान रखा है, राइट। तो एम एक्स फॉर एन मान लिया है, x equal M inverse N आ गया है, एम इनवर्स मतलब वो ए इनवर्स ही है, वो यूज हो जाएगा, एन ये, इन दोनों का प्रोडक्ट एक्स वाई जेड, ठीक है। तो इसी मेथड से आपको करना मैट्रिक्स मेथड। यदि आपकी प्रैक्टिस नहीं है तो इस तरह के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Find cos x minus sine x one plus sine, क्या ये हो जाएगा? अरे साइन टू एक्स ये डायरेक्ट दिया हुआ है यार, ये देखो टू मार्क्स वाला सवाल है, ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है इसमें। यहाँ पर one plus sine two x को हम लिख सकते हैं ना यार, one plus sine two x क्या मैं लिख सकता हूँ sine x plus cos x का होल स्क्वायर, इसको ये लिखा जा सकता है। तो यही तो रिप्लेस करना है यहाँ पर, integrals of cos x minus sine x divided by, इसको यहाँ वन प्लस साइन एक्स ये हो गया sine x plus cos x का whole square and d x. Okay, क्या इसका, इसको टी कंसिडर कर सकते हैं, साइन प्लस कोस सब्स्टिट्यूट है ऊपर, ऊपर इसका डेरिवेटिव मौजूद है, तो यहाँ पर लेट कंसिडर कर लेना भाई, sine x plus cos x that is t, और साइन एक्स का कोस एक्स और माइनस साइन एक्स और ये डी एक्स लगा दीजिए एंड डी टी। ये सेम एज इट ऊपर बैठा हुआ है यहाँ पर, इसको हटा दीजिए और साइन एक्स इसकी जगह one upon t square, one upon t square d t, इसका इंटीग्रल आप कर सकते हो, बड़े समझदार बच्चे हो, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अच्छा, इस क्वेश्चन में नहीं दिखाई दे रहा होगा, पैरेलल है, मैं बता देता हूँ। दो लाइन्स है यहाँ पर और दो लाइन्स आपस में पैरेलल है, दो लाइन्स आपस में पैरेलल हो, मान लीजिए ये मेरा पाम और ये हैंड, दोनों लाइन्स पैरेलल होता है तो कंसेप्ट क्या है, दोनों का जो डायरेक्शन रेशियो होंगे उनके प्रोपोर्शनल में बने रहते हैं, सेम होंगे या फिर सेम प्रोपोर्शनल में होंगे, उस कॉन्सेप्ट से यह सवाल बन जाएगा, ठीक है। इसमें राइट एंगल वाला ऑलरेडी अभी जस्ट कर लिया हमने, ओके। नेक्स्ट वाला ये क्वेश्चंस काफी इंपॉर्टेंट है भाई, ये पूछा भी गया है। यहाँ पर क्या है, a card is from pack of 52 playing cards is lost, ठीक है, फ्रॉम द रिमेनिंग कार्ड्स, ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है डिटो, ठीक है। बट यहाँ पर एनसीईआरटी में वहां पर कुछ अलग दिया हुआ था, एस नहीं दिया हुआ था, वहां पर दूसरा पत्ता दिया हुआ था, ठीक है। कोई भी दूसरा कार्ड स्पेड होगा, शायद डायमंड था वहां पर, राइट, डायमंड वाला। Find the remaining cards, two cards are drawn random without replacement and are found to be both aces. Find the probability that lost card being a ace, ठीक है। भाई ये काम क्या हुआ, पूरी गड्डी थी अपने पास, ठीक है, पत्ते थे टोटल, टोटल पत्ते कितने, 52, 52 में से एक पत्ता लॉस्ट हो गया, एक पत्ता चला गया, एक पत्ता चला गया तो भैया कितने 51 बचे होंगे। अब काम का हो रहा है कि फ्रॉम द रिमेनिंग कार्ड्स, एक पत्ता खोने के बाद जो रिमेनिंग कार्ड्स बचे 51, उसमें से दो पत्ते निकाले जा रहे हैं विदाउट रिप्लेसमेंट। विदाउट रिप्लेस का मतलब रिप्लेसमेंट नहीं किया होगा, ठीक है, and are found to be both ace, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर इवेंट्स कंसीडर करो, हमें नहीं पता कौन सा, पत्ते तो बहुत तरह के होते हैं उसमें, तो यहाँ पर लेट एक इवन इवेंट कंसीडर कर लिया कि lost card is an ace, जिसके बारे में पूछा जाए उसको मान लिया करो, ठीक है ना। और E2 क्या हो जाएगा कि lost card is not ace, ये कंसीडर कर लेंगे, ठीक है भाई। क्या पी ऑफ E1 मुझे बता सकते हो? पी ऑफ E1 मतलब E1 क्या माना है कि लॉस्ट कार्ड कौन सा, एस का, तो एस के खोने की प्रोबेबिलिटी पूछी गई है, तो एस कितने होते हैं टोटल 4 होते हैं, तो 4 बाई टोटल तो 52 है, तो 1 बाई थर्टीन आ गया, ओके। सिमिलर क्या पी ऑफ E2 निकाल सकते हो? जी सर निकाल सकते हैं। पी ऑफ E2 का मतलब है लॉस्ट कार्ड, क्या इसमें से माइनस कर लें कि ये 12 बाई थर्टीन मिल जाएगा, बाकी का तो यही आ जाएगा ना, क्लियर है जी। 12 बाई इसको 1 में से माइनस कर दो 1 बाई थर्टीन, तो ये आ जाएगा। अब अच्छा यहाँ पर क्या हुआ कि रिमेनिंग कार्ड्स में से ये निकाला है फाउंड टू बी बोथ एस, तो एक कॉमन इवेंट हुआ, कॉमन मतलब बाकी जो पत्ते बचे उसमें से दो पत्ते निकाले गए हैं। अब ई इवेंट मान लो कि यहाँ पर found to be both ace, ये मान लेते हैं, ठीक है, found to be both ace, ठीक है। तो ये बेस थ्योरम पर जा रहा है सवाल। अब इसमें P of E by E one की बात करें, ई वन का मतलब क्या हुआ? ई वन का मतलब हुआ कि लॉस्ट कार्ड जो हुआ है वो एस वाला हुआ है, तो found to be both ace, दोनों ही पत्ते एस के होंगे। तो एस कितने हो गए? अब एक पत्ता एस निकल गया, टोटल चार थे तो तीन बचे, तीन में से दो पत्ते निकाले जा रहे हैं, ठीक है ना। Remaining cards two cards are drawn, तो three C two selection combinations वाला पार्ट, ठीक है। रिमेनिंग कितने, फिफ्टी वन सी टू कर लोगे, टोटल तो फिफ्टी वन ही बचेंगे ना बाबू, ठीक है। तो ये हो गया। इसी तरह से पी ऑफ, यदि मैं आपसे पूछूं P of E by E two, E two किसको बता रहा है? Lost card is not ace, बाकी जो पत्ते होंगे वो होंगे एस के अलावा, और उसमें से हमें ई क्या बता रहा है? Found to be both ace, लेकिन हमें तो एस चाहिए दोनों। तो अब एस नहीं लॉस्ट हुआ है तो एस तो कितने बचे हुए हैं? चार बचे हुए हैं, चार में से दो का सिलेक्शन करना है और टोटल तो फिफ्टी वन ही है भैया, उसमें दो का सिलेक्शन करना है, ठीक है ना, फिफ्टी वन सी टू। बात समझ में आती है यहाँ से फोर सी टू फाइव। अब क्या हमें निकालना है कि that lost card being ace, तो अकॉर्डिंग टू बेस थ्योरम, तो उसके अकॉर्डिंग टू बेस थ्योरम में क्या आ जाएगा, हमें एस कार्ड का बात करना है ना, तो एस कार्ड क्या माना भैया, ई वन माना है ना, और ई दिया हुआ है, ये निकालना ई वन बाई ई, तो पी ऑफ ई वन आ जाएगा into P of E by E one कर लोगे, डिवाइडेड बाई दोनों का प्रोडक्ट का sum, theorem of total probability, ठीक है, उससे आप निकाल लोगे। तो इस तरह का सवाल एनसीईआरटी में डिटो दिया हुआ है, बस थोड़ी सी वर्डिंग चेंज की गई है। क्लियर है बच्चों? नेक्स्ट क्वेश्चन है एवोल्यूशंस ऑफ दिस वन, ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है भाई, ये पूछा गया बोर्ड में, प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चन है। क्या प्रॉपर्टी लगा सकते हैं इसमें? यस, जीरो से ए वाली प्रॉपर्टी लगा दो, इसको आई कंसिडर कर लेना फर्स्ट वाले को, बिकॉज दूसरी बार जब प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी लगाओ तो बच्चों भैया मेंशन कर देना भैया ये प्रॉपर्टी हमने यूज की है। तो यहाँ से हम मेंशन करेंगे जीरो से पाई, ये पाई माइनस एक्स, एक्स को रिप्लेस करते हैं पाई माइनस एक्स से ए माइनस एक्स से, साइन पाई माइनस एक्स भी यहाँ पर लिखो, pi minus x, sine pi minus x, ये सेकंड क्वाड्रेंट में जा रहा है, चेंज नहीं होगा, साइन एक्स ही बन जाएगा, ठीक है। तो यहां से जीरो से पाई, पाई माइनस एक्स और वन प्लस ये बच्चों साइन एक्स ही होगा d x. This is the first equation, this is the second equation. जब डिनोमिनेटर सेम हो तो ऑलवेज फर्स्ट और सेकंड इक्वेशंस कंसीडर कर लो, दोनों को ऐड कर देना भाई, दोनों को ऐड करूंगा तो यहां से मैंने टू आई मिल जाएगा मेरे को, और जीरो से पाई, और दोनों को ऐड करूंगा तो x plus pi minus x, तो माइनस एक्स से प्लस एक्स कैंसिल हो गया तो पाई बच गया बच्चा, तो यहां से वन प्लस साइन एक्स नीचे आ जाएगा। ओके, पाई इज कांस्टेंट, ये पाई को तो बाहर पटक दो यार, है ना। जीरो से pi one upon one plus sine x का इंटीग्रल्स बच्चा बच्चा कर लेगा भाई, नहीं करेगा, हाँ हो जाएगा ना। One upon one plus sine x का कैसे भाई, one upon one plus sine x का आप इसको ऊपर नीचे किससे मल्टीप्लाई कर दो, वन माइनस साइन एक्स से और वन माइनस साइन एक्स से, ठीक है। तो ऊपर वन माइनस साइन एक्स आ जाएगा, नीचे one plus one minus sine x, तो one minus sine square x that is cos square x. Clear है चीज बच्चों? तो ये one one minus sine x चलेगा ऊपर और नीचे कोस स्क्वायर एक्स बन गया।
अब तो हो जाएगा ना भाई, जीरो से पाई, इनको सेपरेट करके हो जाएगा। बाय स्टैंडर्ड फॉर्मूले में one upon cos square sec square x बन जाएगा और साइन अपॉन साइन टेन और सेक एक्स बन जाएगा, उसका डायरेक्ट फॉर्मूला है भाई, उससे हो जाएगा, ठीक है। तो ज़्यादा ध्यान देना, ये एग्जाम्पल में दिया हुआ सवाल है एनसीईआरटी में, तो एग्जाम्पल के मस्ट है भाई, आपको पढ़ना है भैया, छोड़ के नहीं जाने सवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है using integration find the area region enclosed by the this one और लाइन। क्या निकाल सकते हैं भैया, ये क्वेश्चन लास्ट ईयर ही पूछा गया है। कर्व दे दिया है वाई, अरे कर्व का ग्राफ आपको पता है ना, ठीक है ना, पैराबोला बता रहा है ये, पैराबोला, पैराबोला कौन सा वाला, ठीक है, या अबव दी वाई एक्सिस, इस तरह चलेगा, ठीक है। और lines x axis and the ordinates दिए हुए हैं, एक्स इक्वल माइनस टू और एक्स इक्वल वन। क्या माइनस टू यहाँ मिलेगा भाई, ये एक्स इक्वल माइनस टू है बच्चों, ये जीरो पर होता है, और एक्स इक्वल वन यहाँ मान लो, ठीक है। यही तो एरिया फाइंड आउट करना है, कौन सा एरिया, ये वाला एरिया भाई, क्या ये एरिया निकाला जा सकता है? बिल्कुल जी सर निकाला जा सकता है। ओके, तो डायरेक्ट लिमिट लगा दो यार, डायरेक्ट लगा दो ना, इससे तो एक्स एक्सिस से तो बोला है ना, ये एक्स एक्सिस है, तो यहाँ से हम एरिया जो निकालेंगे माइनस टू से वन तक लगा दीजिए, ठीक है, <clears throat> और वाई डी एक्स कर दो, और क्या, इससे तो कवर है, पूरा पूरा आ जाएगा, ठीक है। वाई डी एक्स मतलब एक्स स्क्वायर वाला पार्ट आ जाएगा, इसके बीच में इंटीग्रल्स करना है, कितना सिंपल सा सवाल पूछा है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ो, यस यूजिंग इंटीग्रेशन, ये क्वेश्चन देखो पूछा गया, ऐसा सवाल नहीं है अपने। Find the area region enclosed by this one, इस लाइन वाला दिया हुआ है बट यहाँ पर थोड़ा सा चेंज किया है, अब इस तरह का कर्व दे दिया है, semi circle and x axis in the first quadrant में एरिया निकालना है। सबसे पहले इसका ग्राफ बनाना, कई बच्चों को तो ग्राफ बनाना नहीं आएगा तो किस तरह से सवाल होगा बेटा। देखो यहाँ पर, यहाँ पर एक कर्व दिया हुआ है y equal under root four minus x square, ये दिया हुआ है। क्या इसको इस तरह से थोड़ी देर करके इस तरह से मान सकता हूँ, ऐसे लिख सकता हूँ, ठीक है। ये दोनों में डिफरेंस है अभी, ठीक है। ये पूरे सर्कल को बता रहा है, ये कुछ सर्कल हाफ सर्कल को बता रहा है। ये इसलिए किया है क्योंकि हमें पता लग जाए कि किस शेप में ग्राफ बनेगा। Y square plus x square equal four है। अब बच्चों देखो ये सर्कल को रिप्रेजेंट कर रहा है, रेडियस मुझे पता लग गई टू आ गई, ठीक है। तो हम सर्कल ड्रॉ कर लेते हैं भाई, ये सर्कल ड्रॉ कर लिया, ये सर्कल ड्रॉ कर लिया, इसकी रेडियस कितनी हो गई, टू हो गई, उधर टू हो जाए। अब ये हमें तो ये वाला पार्ट से, ये तो नहीं दिया हुआ था, ये तो हमने सोच कर दिया, अब ये वाला दिया हुआ है, हमें ये वाले का ग्राफ बनाना है। अब ये क्या चल रहा है, under root four minus x square, under root के अंदर जैसे पॉजिटिव, वाई की कौन सी वैल्यू मिलेगी, पॉजिटिव मिलेगी। जब पॉजिटिव मिलेगी तो मैं कौन से वाले ग्राफ को मान के चलूंगा भाई, ऊपर वाला, ऊपर वाले ग्राफ को ही तो मानूंगा ना यार, ये वाला पॉजिटिव वाई का, यहां से यहां तक, सिर्फ यही तो पार्ट आएगा ना, ठीक है ना, नीचे वाला नहीं आएगा, ध्यान देना है, ये अपन नहीं लेंगे, इसको क्रॉस कर दो। अब ऊपर वाला लाइंस क्या दी हुई है, ये लाइंस से बाउंडेड एरिया, तो y इक्वल एम एक्स वाली फॉर्म्स नजर आ रही है, y equal m x always passing through origin, और ठीक है, तो ये हो गया y इक्वल रूट थ्री एक्स का ग्राफ।
अब दोनों के बाउंडेड एरिया पूछा गया एक्स एक्सिस में, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। क्या हम यहां से क्लियरली दिखा सकते हैं? देखो ये वाला एरिया, अच्छा <clears throat> एक तो ये एरिया, एक ये एरिया, बेटा ये इंटरसेक्शन पॉइंट है, ये पॉइंट आपको दिखाना पड़ेगा भाई कट कर रहा है ना, ये लाइन इस कर्व को कट कर रही है, किस पॉइंट पर वो आपको निकालना है, ये जीरो है, लास्ट वाला दो तो पता है, तो ब्रेक करके हमें इंटीग्रल्स के थ्रू इसका एरिया फाइंड आउट करना है। डायरेक्ट मत करना, दूसरे मेथड से यूज नहीं करना इस तरह के क्वेश्चन से, प्लीज नंबर कट जाएंगे। ये कई बच्चे करते हैं कि दूसरे मेथड से एरिया निकाल लेंगे, वो गलत है। ये इंटीग्रेशन वाले चैप्टर से है, तो इंटीग्रेशन यूजिंग इंटीग्रेशन से ही आपको एरिया दिखाना पड़ेगा। तो जीरो से दिस वन और दिस वन से टू। अब जीरो से दिस वन मतलब ये लाइन से कवर एरिया है, वो लाइन वाला आप यूज करोगे, और यहां से यहां तक आप कर्व से बाउंडेड एरिया है तो कर्व वाला यूज करोगे। ओके, तो आप ये ग्राफ बनाओगे, इसमें पॉइंट आउट करोगे तो इसके मार्क्स हैं, फिर इसके बाद आपको एरिया की पूरी डिटेल्स लिखनी पड़ेगी। गॉट इट? लास्ट में एरिया आता है तो उसकी यूनिट भी मेंशन करिएगा, स्क्वायर यूनिट आ रहा है या क्या आ रहा है। ओके, गॉट इट? ये क्वेश्चन पूछा गया ऑलरेडी। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं भैया, प्रोबेबिलिटीज पूछा गया है, एडिशन ये अच्छा कंडीशनल प्रोबेबिलिटी वाला है, बहुत सिंपल है। क्या आप कर सकते हो इस चीज को? दो इवेंट्स दिए हुए such that P of A five by eight, P of B one by two और P of A by B three by four, find the value of P of B by A. क्या निकाला जा सकता है वैल्यू? अच्छा, हमें P of A by B है, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला याद हो बच्चों, P of A intersection B divided by P of B लिखते हैं। P of A by B, P of A intersection upon P of B, ये क्वेश्चन भी लास्ट ईयर पूछा गया है, P of A upon B. तो पी ऑफ बी दिया हो, P of A intersection B निकाल सकते हैं। इसका वैल्यू कितना है भाई, three by four. P of A intersection B divided by P of B कितना है, हाफ है। ये इधर मल्टीप्लाई कर दो तो P of A intersection B मिल गया मेरे को। ओके, तो यहां से कितना आ गया, थ्री बाई एट। ये वैल्यू कहां यूज करूंगा, इसमें यूज करूंगा, because P of B by A पूछा है तो इंटरसेक्शन सेम आएगा, नीचे किससे आएगा, पी ऑफ ए से, जो नीचे दिया हुआ जो गिवन है। P of A intersection B हम ये यूज करेंगे, P of A five by eight use करना है, उससे आ जाएगा आंसर। नेक्स्ट आगे बढ़ो। अच्छा नेक्स्ट वाला क्या है, two balls are drawn at random from a bag containing two. ये दो मार्क्स में पूछा गया सवाल है भाई, दो मार्क्स में। Two two balls are drawn random from a bag, two red balls and three blue balls. Without replacement, let the variable x denote the number of red balls. Number of red balls का पूछा गया है, फाइंड द प्रोबेबिलिटी। जब इस तरह के सवाल हो ना, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन बताइए या फिर denote x denote random variable, तो अपन टेबल याद आ जानी चाहिए। एक्स मतलब वैल्यूज आपको कंसिडर करनी पड़ेगी नंबर के फॉर्म में एक्स, ठीक है। तो बच्चों यहां पर क्या हुआ, Drawn from a bag, bag है भाई, ठीक है ना, two balls, two balls, two तो रेड है, राइट, और थ्री कितना है भैया, ब्लू है, विदाउट रिप्लेसमेंट, ठीक है, विद रिप्लेसमेंट, विदाउट रिप्लेसमेंट, ये जरूर आप आँख खोल कर जरूर देखना है इस चीज को, ठीक है। Let the variable x denote the number of red balls, red ball तो एक्स क्या क्या हो सकता है, टू बॉल्स <clears throat> तो जीरो ले सकता है, वन ले सकता है, टू ले सकता है, रैंडम वेरिएबल, ठीक है। नंबर ऑफ रेड बॉल्स को एक्स इक्वल जीरो का मतलब क्या हुआ, जीरो का मतलब एक भी रेड बॉल नहीं आ रही होगी, दो बॉल्स निकालनी है, बात समझ में आ रही है। तो इसके अकॉर्डिंग इसकी प्रोबेबिलिटी निकाल सकते हो भाई, इसकी प्रोबेबिलिटी के अंदर रेड बॉल्स नहीं आएगी, <clears throat> थ्री बाई फाइव विदाउट रिप्लेसमेंट है तो यहां से टू बाई फोर, ठीक है, दो ही बॉल निकाल रहे हैं, यही हो जाएगी इसकी। P of x equal one, x equal one का मतलब क्या हुआ कि एक रेड बॉल आ रही होगी और दूसरी क्या आ रही होगी, ब्लू बॉल्स आ रही होगी, तो इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी हो जाएगी, <clears throat> इसकी प्रोबेबिलिटी भाई कितनी हो जाएगी पहली बॉल में, मान लीजिए पहली बॉल में आप रेड मान के चल रहे हैं तो इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी होगी रेड की भैया, टू बाई फाइव इंटू, ठीक है, दूसरा वाला कितना हो गया, <clears throat> अच्छा विदाउट रिप्लेसमेंट है तो टोटल चार, अच्छा थ्री बाई फोर, बात समझ में है ना, ठीक है, टू बाई फाइव क्योंकि रेड बॉल कम हुई है, ठीक है ना, वो वापस नहीं रखी तो वहां पर तीन तो ब्लू बॉल तो तीन ही बची हुई है, ठीक है, एक कम हो जाएगी थ्री बाई फोर। अब ये चांस हो सकता है टू टाइम्स ऑफ, बिकॉज दो बार निकालें आगे पीछे, ये ध्यान रखना है, ओके। एक्स इक्वल टू के लिए भी आप निकाल लोगे, इसी तरह से एक्स बराबर दो का मतलब हो गया दोनों ही क्या आ रही होगी, रेड बॉल्स आ रही होगी, तो दोनों की रेड बॉल्स क्या प्रोबेबिलिटी। उसके बाद आप क्या करोगे, फाइंड द प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन। जब इस तरह का सवाल हो तो आपको टेबल बनाकर दिखाना पड़ेगा भाई, इस तरह का टेबल, ये तो डायरेक्ट आप इसमें वैल्यू रख दो, ये एक्स की है, ये पी ऑफ एक्स है, यहाँ जीरो वन और टू के लिए बात कर रहे हैं, यहाँ इसकी प्रोबेबिलिटी, यहाँ इसकी प्रोबेबिलिटी, यहाँ इसकी प्रोबेबिलिटी, तो this is the probability distribution, ठीक है, ये हो जाएगा इसमें। क्लियर है चीज, आगे बढ़े भाई, आगे चलें इसमें। देखो find the sum of the order degree of the, ये इस तरह का वन मार्क्स पे पूछा जाता है फटाक से सवाल भाई, sum of the order, sum order निकालना है, डिग्री, फिर दोनों को एडिशन करके लिखना है इसमें। तो क्या बता सकते हैं, पहले तो ये ओपन कर लो यार, इसको ओपन कर लिया करो इस तरह से, dy by D x का होल स्क्वायर बन जाएगा, plus two times x d y upon d x आ जाएगा, और dy upon d x का होल स्क्वायर। तो ये तो वन वन वाला केस बन रहा है ना, ऑर्डर कितना हो जाएगा, एक बार ही डेरिवेटिव हो रहा है तो वन हो गया, और डिग्री कितनी हो जाएगी भैया, दो हो जाएगी, है ना, तो वन प्लस टू यानी कि थ्री आ जाएगा इसका आंसर, वन प्लस थ्री आता है ना निकालना आपको, क्लियर ही ध्यान रखना है। ऑर्डर का मतलब जितनी कितने बार उसका डेरिवेटिव हुआ है, ठीक है, ध्यान रखना। डिग्री हाईएस्ट ऑर्डर जो है, हाईएस्ट ऑर्डर की जो पावर चलेगी दैट इज कॉल्ड डिग्री, ध्यान रखना है, पॉलिनोमियल के फॉर्म में होना चाहिए सारी सी। नेक्स्ट में आते हैं भाई if d by d x capital F of x, ये देखो ये क्वेश्चन से पूछा गया है बोर्ड में।
And f of pi by four pi by four then the find f of x पूछ लिए। भैया डी बाई डी इसका क्या करें, इंटीग्रेशन करेंगे तभी तो कैपिटल एफ ऑफ एक्स यही फंक्शन मिलेगा। आप इस तरह के क्वेश्चन में इंटीग्रेशन करोगे तो दोनों साइड इंटीग्रेशन कर दो। जब इसका इंटीग्रेशन करेंगे d by d x f of x d x के रेस्पेक्ट, और इसका भी इंटीग्रेशन कर देंगे सेक की पावर फोर एक्स कोसेक की power four x d x, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो कैपिटल एफ ऑफ एक्स मेरे को पास मिल जाएगा, ठीक है। और इसका करेंगे <clears throat> ये टेन एक्स में कन्वर्ट होगा, ये ध्यान दो साइन कोस में बदल लो या तो इसको ध्यान दो भैया, सेक को क्या लिखो, इसको क्या लिख लोगे साइन अपॉन फोर, अच्छा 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 टेन की पावर, इसको कंप्लीट ये लिख लो भाई टेन की power four x d x. आप टेन की power four x d x का इंटीग्रल्स क्या होगा भाई, इसको ब्रेक करो यार, ब्रेक करो इस तरह से ब्रेक करके लिखना बेटा, ओके। एक को कन्वर्ट करोगे फिर सेक में, इसको या तो फर्स्ट वाला लिख लो, इसको क्या लिखेंगे sec square x minus one and tan square x, ऐसे लिख सकते हैं, ओके। यही तो होगा ना, ये tan square tan square, okay. इसको ब्रेक कर लो, अब इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो यार, इस तरह से अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस ये टेन स्क्वायर एक्स हो जाएगा और डी एक्स, है ना। अब यहां से दिमाग लगा सकते हो अपना, इसका इंटीग्रल्स कैसे करेंगे, sec square x tan, tan x को टी मान लो, उसका डेरिवेटिव टेन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है सेक स्क्वायर, सब्स्टिट्यूट मेथड से टेन स्क्वायर एक्स का क्या करोगे sec square x minus one में कन्वर्ट करके, sec square x minus one में सेक स्क्वायर एक्स का टेन एक्स होगा माइनस एक्स हो जाएगा वन का, ठीक है। प्लस सी, वहां प्लस सी ऐड करना है बिकॉज इस तरह ध्यान देना है। F of pi by four का वैल्यू क्या होगा भाई, ये वैल्यू इसलिए तो दिया हुआ है, आप जो एक्स आया ये एफ ऑफ एक्स आया ना फंक्शन, लास्ट में एफ ऑफ एक्स मिल जाएगा, यहाँ आप क्या रखना है पाई बाई फोर, क्लियर चीज, वहां सी का वैल्यू आ जाएगा, सी का वैल्यू आ जाएगा, एफ ऑफ एक्स का वैल्यू हमारे पास मिल जाएगा। गॉट इट, हो जाएगा भाई सवाल। नेक्स्ट आगे बढ़ो, यस ये क्वेश्चन से पूछा गया, ये question log x minus three upon log x whole power four, भैया कैसे करेंगे इसको, यहां दिया हुआ है log x, लास्ट ईयर पूछा गया सवाल है बच्चों भाई, हाँ। अब ये एनसीईआरटी में कहीं नहीं मिलेगा आपको, इस तरह का सवाल एनसीईआरटी में बिल्कुल नहीं है, लेकिन इस कॉन्सेप्ट बेस्ड सवाल जरूर है। कौन सा कॉन्सेप्ट हो, क्या log x को <clears throat> log x को आप थोड़ी देर के लिए t मान लो, तो यहां से कितना आ जाएगा x इक्वल ई की पावर t आ जाएगा। क्या ऐसे लिख सकते हैं, क्या ऐसे लिख सकते हैं, इसका डेरिवेटिव क्या हो गया dx बाई ई की पावर t और dt हो गया। बात समझ में आ गई। तो dx की जगह तो मैं ये छाप दूंगा भाई ई, ई की power t dt, log x की जगह t छाप दूंगा। क्या मैं इस फॉर्म को ऐसे लिख लूं, log x की जगह t, t minus three upon log x की जगह t रख दोगे t की पावर फोर हो गया, और dx की जगह e की पावर t और dt हो गया। क्या ऐसे लिखा जा सकता है, क्या ऐसे लिखा जा सकता है? बिल्कुल जी सर। क्या मैं इसको ऐसे लिख लूं t की पावर फोर है ना माइनस है ना थ्री अपॉन टी की पावर फोर, ऐसे लिखा जा सकता है। और e की पावर यहां जाएगा, e की पावर T and D T. Okay, अब ये हट गया, ये क्या हो गया, थ्री वन अपॉन टी की पावर थ्री हो गया, माइनस थ्री अपॉन टी की पावर फोर और ई की पावर टी डी टी। बताओ भैया कौन सा लगा फॉर्मूला, आपको याद आ गया होगा। जी सर आपने बताया था सर, बताया था f of x plus f dash x और डी एक्स, तो इसका फाइनल आंसर क्या होता था, f of x plus c. बात समझ में आए? इस फंक्शन का डेरिवेटिव यहाँ मौजूद है, क्या वन अपॉन टी की पावर थ्री का डेरिवेटिव मौजूद है? यस सर बिल्कुल है, ठीक है ना, माइनस थ्री अपॉन टी की पावर फोर। तो यहां से हम जो डायरेक्ट आंसर जो मिलेगा इसका, तो ई की पावर टी माइनस बाहर ले <clears throat> प्लस माइनस डायरेक्ट दिया हुआ ना, तो यहां से वन अपॉन टी की पावर थ्री और प्लस सी आप ऐड कर देना, प्लस सी आप ऐड कर देना, हो जाएगा भाई। टी की जगह वापस से लॉग एक्स रख देना, टी की जगह वापस से लॉग एक्स रख देना। क्या समझ में आई चीज, क्या बात समझ में आई है? तो इस तरह का सवाल तो है ना भाई, एनसीईआरटी में है इस तरह का कंसेप्ट, ओके, जो ऑलरेडी हमने पढ़ाया हुआ है उस तरह। अब यहाँ थोड़ा सा चेंज करके दिया हुआ है, इस तरह का सवाल एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ। इस तरह के इस पर बेस्ड दूसरे सवाल जरूर है, बट क्वेश्चंस इस रूप में भी आ सकता है। ओके बच्चों, <clears throat> next, if A B are two vectors which the vectors is perpendicular to vector, अच्छा फाइंड द वेक्टर्स, क्या निकाल, बहुत इजी है यार ये तो, दो वेक्टर्स इजीली दिए हुए ए और बी, ठीक है, और which the A vector perpendicular, ये दोनों वेक्टर आपस में क्या है, परपेंडिकुलर है। Find the possible value of y, तो निकाल सकते हो यार, यदि ये A vector plus B vector perpendicular है तो मेरे को तो बात समझ में आ रही है कि इनका प्रोडक्ट जीरो मिल रहा होगा। तो ये क्या, इसको ऐसे लिख सकते हैं, ऐसे लिखा जा सकता है, बिल्कुल लिखा जा सकता है सर, ठीक है, जीरो। ए और बी, ए और बी यहां नजर आ रहा है तो इसका मैग्नीट्यूड यहां लिखो, बी का यहां लिखो, होल स्क्वायर, यहां से वाई की वैल्यू निकाल लेना और कुछ नहीं, वाई की वैल्यू इजीली आ जाएगी, ज्यादा डिफिकल्ट सवाल नहीं है, ठीक है ना, बस थोड़ा सा आपको समझते हुए काम करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, फाइंड, भैया ये पूछा गया CBSE Board में, ठीक है, dx बाई ये एनसीईआरटी वाला सवाल है, one upon under root x, ये मिसलेनियस एक्सरसाइज है, मैंने क्या बोला, मिसलेनियस एक्सरसाइज इंटीग्रेशन की, तो आपको यहाँ पर x को या t की पावर सिक्स कंसिडर कर लेना, बिकॉज यहाँ पर जो पावर चल रही है ना, तो x की पावर हाफ चल रहा है भाई, और x की पावर यहाँ पर वन बाई थ्री चल रहा है, ये जरा ध्यान देना, ठीक है। तो x बराबर t की पावर सिक्स, इसका डेरिवेटिव कर देना, यहाँ रखोगे बाई फॉर्मूले में कन्वर्ट हो जाएगा। आप जरूर देखिएगा, एनसीईआरटी का डिटो सवाल है। नेक्स्ट ये क्वेश्चन भी एनसीईआरटी का लेवल का है, cos x upon one plus sin x four plus sin x, क्या हो जाएगा, बिकॉज ये बोर्ड में पूछे गए हैं, CBSE Board में पूछा गया है क्वेश्चन से यार। यहाँ पर sin x का डेरिवेटिव ऊपर मौजूद है cos x, तो यहाँ पर sin x को आप कंसीडर करके t कंसीडर कर लो, ठीक है ना, इसका डेरिवेटिव सब्स्टिट्यूट मौजूद हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा dt upon one plus t और फोर प्लस टी। फिर उसको कैसे करना है, पार्शियल फ्रैक्शन मेथड से। क्या पार्शियल फ्रैक्शन यूज कर लेंगे यहाँ पर कि जीरो से pi by two, ये d t upon one plus t और फोर प्लस टी, क्या इसको पार्शियल फ्रैक्शन ब्रेक कर सकते हो? जी सर कर सकते हैं। उसको पार्शियल फ्रैक्शन ब्रेक करोगे, कंप्लीट दिखाओगे आप वहां पर, उसका फिर इंटीग्रल्स करोगे, ठीक है। यहाँ पर टी माना डेरिवेटिव कर ही दिया, ठीक है, टी के लास्ट में टी आए तो टी को आप साइन एक्स से रिप्लेस जरूर कर दीजिएगा। बात समझ में आई? क्लियर है चीज? क्लियर है चीज भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्या ये क्वेश्चन हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा यार। A B C and D are four non zero vector such that A और बी ये दोनों बराबर दिए हुए हैं, थोड़ा सा कंपैरिजन करना सीखना पड़ेगा आपको। ये दोनों इक्वल दिए हुए हैं, A cross C four B D four B cross D के, then show that A minus D is parallel to two B minus C. Parallel, दो वेक्टर्स पैरेलल है तो पैरेलल है तो आप बना सकते हो ना इसमें। पैरेलल के लिए आप कंसेप्ट यूज करो, या तो क्रॉस प्रोडक्ट निकाल लो इन दोनों का, जीरो मिलेगा because A minus two D जब पैरेलल बोल दिया तो इसका क्रॉस प्रोडक्ट क्या मिलेगा बेटा? जीरो मिलेगा, ठीक है, है ना। तो जीरो मतलब क्रॉस प्रोडक्ट जीरो मिलेगा तो हमें जीरो लेकर आना है, बात समझ में आए ना। तो इन दोनों क्रॉस प्रोडक्ट करो, इसका इसके साथ क्रॉस प्रोडक्ट, इसका इसके साथ हो जाएगा टू, इसका इसके साथ हो जाएगा, इसके साथ हो जाएगा। अब नेक्स्ट स्टेप में जो बनेगी देखो कहानी क्या बनेगी, आपको डायरेक्ट दिया हुआ है, कुछ नहीं घबराने की जरूरत नहीं है भाई। A cross B C cross D के बराबर है, ए क्रॉस सी किसके बराबर है, इसके बराबर है। तो यहाँ जो फॉर्म्स बनेगी वो सब यहीं रिपीट होगी। दो पार्ट होंगी जो आपस में बराबर हो जाएंगे, एक पॉजिटिव होगा एक नेगेटिव होगा, कैंसिल हो जाएंगे सारे टर्म्स, क्या मिलेगा मेरे को, जीरो मिल जाएगा। और जीरो मिलते ही दैट मीन्स वो दोनों वेक्टर्स हम क्या कंसीडर करेंगे, पैरेलल कंसीडर करेंगे। क्लियर है चीज, बात समझ में आई ना। देखो <clears throat> तो हमने यहाँ पर ऑलमोस्ट 48 से 49 क्वेश्चन सोल्व किए हैं जो पीवाईपी हैं, जो पिछले सालों में पूछे गए बोर्ड में क्वेश्चन है। तो बच्चों ये मेरा जो मकसद था इसको लेकर आने का, सो दैट आपकी तैयारी, आपकी प्रिपरेशन थोड़ी अच्छी हो सके। इस लेवल के क्वेश्चन जरूर सोल्व करके जाना ना, पिछले वाले पीवाईपी जरूर सोल्व करके जाओ। ओके, ऑल द बेस्ट, आप अच्छा करो, यही हमारी दुआ है, ये हमारा ब्लेसिंग्स है आपके ऊपर। ओके, थैंक यू। और इसके साथ और भी वीडियोस इस पे टॉपिक वाइज यानी कि कंप्लीट बुक्स रिवीजन वाले भी आ, कल वीडियो आपके पास आ जाएंगे, ताकि आप कौन-कौन से टॉपिक्स आपको पढ़ना है, कौन से टॉपिक्स नहीं पढ़ना है, कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है, उस पर ज़रूर आप एक्सरसाइज करें, फोकस करें। Okay, thank you.